सो हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग का रहने वाला है lecture number 28 of GK PYQ series part 3। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिफोर स्टार्टिंग उम्मीद है सभी लोग टेलीग्राम की क्विजेस को अटेम्प्ट कर रहे होंगे। और जैसे कि मैंने कल पोस्ट भी डाला था टेलीग्राम पे, एंड that was regarding कि जैसे हम लोग के 200 के सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो जाएंगे Telegram Channel पे, तो उसी इसी की खुशी के उपलक्ष्य में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं अदर सब्जेक्ट की जो क्विजेस हैं। अभी जीके की हो रही हैं सिर्फ, फिर बाकी सब्जेक्ट जैसे इंग्लिश, रीजनिंग, तो इनकी भी क्विजेज हम लोग करेंगे। Because इससे होता ही है कि आपकी एक हैबिट बन जाती है, एक अच्छी हैबिट बन जाती है। जैसे कि बहुत लोगों की हैबिट बन गई है कि डेली क्विजेज अटैम्प्ट करना है, डेली करंट अफेयर का वो रील देखना है 1 से 1.5 मिनट का, तो उससे वो जो कुछ हैबिट्स आप बना लेते हो बहुत हेल्पफुल रहते हैं। जैसे कि अभी सी एस आई आर का एग्ज़ाम हुआ, आई बी का एग्ज़ाम हुआ, तो बहुत अच्छा फीडबैक दिया स्टूडेंट ने कि सर जो हम लोग वहाँ पे क्विजेज अटैम्प्ट करते थे डायरेक्टली उससे क्वेश्चन हमें कई सारे देखने को मिले और वो काफ़ी आपकी जीके को इम्प्रूव कर देगा। वो सिर्फ जीके के लिए था। ऐसे अगर आप बाकी सब्जेक्ट्स के भी करते हो, because खुद से करने में थोड़ा सा आलस आता है, कहाँ से करें कैसे करें, तो आपको डेली बेसिस पे अगर आपको मिलते रहेंगे 15-20 क्विजेस, तो उससे आपकी हैबिट बनी रहेगी और आप टच में रहेंगे। खासकर रीजनिंग जैसा सब्जेक्ट जहाँ पे बहुत ज़्यादा नई चीज़ें हमें पढ़ने का नहीं होती, बस ये होता है कि हमारी प्रैक्टिस रहे, है ना। तो उसके लिए हम लोग अलग से चैनल क्रिएट कर लेंगे, because वहाँ पर क्या है कि इंपॉर्टेंट कुछ नोटिस जो मैसेज होता है वो ऊपर चला जाता है, तो इसकी वजह से हम लोग अलग चैनल पे ही सारी क्विजेस किया करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। और पहला क्वेश्चन है, which clause of article 51A of the constitution of India renounces the practices derogatory to the dignity of women, यानी भारत के संविधान के अनुच्छेद 51 का, का कौन सा खंड है जो महिलाओं की गरिमा के लिए अपमानजनक प्रथाओं का त्याग करता है, यानी अपमानजनक बातें नहीं करनी है आपको। तो हम लोग ये सारी चीज़ें पढ़ चुके हैं कि article 51A talks about the fundamental duties which were added by the 42nd Amendment of the Indian Constitution in 1976 by the recommendation of Sardar Swaran Singh Committee. Part number 4A यानी भाग 4 का एंड आर्टिकल नंबर 51A, इसमें सारी हमारी 11 फंडामेंटल ड्यूटीज़ एडेड हैं। ओरिजिनली 10 ऐड हुई थी बट 11 अभी करंट में है, because 11th वाली 86th amendment of 2002 से उसको लास्ट में जोड़ा गया था। अब ये जो सारी फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं 11 की 11, हमने विद ट्रिक इनको याद कर रखा है। जैसे कि हमें पता है कि टू अबाइड बाई, अब जैसे कि फॉर एग्जांपल ये है आपके सामने बी ई सी एफ, ठीक है, तो आप अगर सारे लेक्चर्स लेते आर नंबर 1 से लेकर 27 तक आपने लिए हैं तो आपको ये देखने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए। अब तुरंत बी से बापू या फिर भगत सिंह, तो बापू या भगत सिंह हमने क्या पढ़ा था? To follow the noble ideals that inspired the national struggle for freedom, ये हमने पढ़ा था, यहाँ पे आप देख लीजिएगा। To cherish and follow the noble ideals which inspired our national struggle for freedom, ये है आपका बी। Then ई, ई बात करता है, ई हम लोगों ने याद किया था 5, है ना, 5, या फिर इस तरह से याद किया था कि 5 का मतलब एक तरह से ब्रदरहुड, ठीक है, सभी लोग साथ में रहेंगे। एंड ई से इक्वालिटी, यानी कि इक्वालिटी का मतलब है टू रिनाउंस प्रैक्टिसेस। जब भी हम इक्वालिटी की बात करते हैं तो विमेन <laughs> सबसे पहले हमारे दिमाग में आता है ना इक्वालिटी, तो to renounce the practices derogatory to the dignity of women, तो यही इसका आंसर होगा। सी, सी का मतलब होता है, सी की अल्फाबेटिकल पोजीशन क्या होती है? 3, तो 3 हमने इस तरह से याद किया था, sovereignty, unity and integrity protect करना है कंट्री की, जो कि हमारी थर्ड फंडामेंटल ड्यूटी हो जाएगी, ठीक है। और एफ से हम लोगों ने याद किया था फोर्ट, ठीक है। एफ से हम लोगों ने दिया फोर्ट। फोर्ट मतलब कि हमें जो रिच हेरिटेज है कल्चर, रिच हेरिटेज कल्चर और मॉन्यूमेंट्स, इनको प्रोटेक्ट करना है। यहाँ पे देखिए, to value and preserve the rich heritage of our composite culture. तो ये सब हम लोगों ने याद किए थे। अब जैसे ये जी, जी से हम लोगों ने याद किया था ग्रीनरी, तो natural environment, forest, lakes, rivers, wild life, इनको प्रोटेक्ट करना है। एच से हम लोग याद किया था humanism, to develop the scientific temper, humanism and the spirit of inquiry and reform. I से हम लोगों ने याद किया था क्या, an eye for an eye will make the whole world blind, यानी कि हमें वॉयलेंस नहीं करना है, यानी कि we have to abjure violence, ठीक है। तो टू ये आई से हो जाएगा आपका। एंड जे से हमने याद किया था जडेजा या फिर जड्डू, कि वो ऑलराउंडर हैं, बैटिंग भी अच्छी करते हैं, बॉलिंग भी अच्छी करते हैं, फील्डिंग भी अच्छी करते हैं, यानी कि सारे स्फीयर्स में इंडिविजुअल, एक इंडिविजुअली एक एक्सीलेंट परफॉर्मेंस देते हैं। To strive towards excellence in all spheres of individual and collective activity, right. और ये हमारी 10 है। और इलेवेंथ वाली क्या है, जिसको कि एटी सिक्स अमेंडमेंट ऑफ 2002 से ऐड किया गया, जिस, जिसके, जिससे कि आपका article 21 A of the constitution which grants right to primary education and article 45 का सब्जेक्ट मैटर, जहाँ पे अर्ली चाइल्डहुड केयर का प्रोविजन ऐड किया गया, इन चीज़ों को भी ऐड किया गया by the eighty six amendment of 2002। और इलेवेंथ फंडामेंटल ड्यूटी थी कि 6 से 14 साल तक के बच्चों को स्कूल भेजना है, ये गार्जियंस को ड्यूटी दी गई। Moving on towards the next question and that is dash a native of Baghdad wrote Akhbar al Zaman. तो अखबर अल ज़मान, नॉट अकबर बट अखबार हो गई है, अखबार अल ज़मान द हिस्ट्री ऑफ टाइम। तो ये किसने लिखा है? अखबार अल ज़मान, समय का इतिहास। अबू अल रहन, अब्दुल रज़ाक अल मसूदी और इब्न बतूता। तो अब्दुल रज़ाक के बारे में ये पढ़ चुके हैं कि Abdul Razzaq was a Persian traveller. ये पर्शियन ट्रैवलर था जो कि देव राय दी सेकेंड के टाइम पे आया था। देव राय जो है संगम डायनेस्टी के एक रूलर थे, जो कि विजयनगर एम्पायर की एक डायनेस्टी थी। हमें पता है विजयनगर एम्पायर में संगम, सुलुव, तुलुव और आईविडु चार डायनेस्टीज का रूल रहा। उसमें से हमारे अब्दुल रज़ाक संगम डायनेस्टी से बिलोंग करते थे। सही आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, अल मसूदी। इब्न बतूता की अगर बात करें तो ये एक मोरक्कन ट्रैवलर था, यानी मोरक्को से आया था, एंड मोहम्मद बिन तुगलक के कोर्ट में आया था, एम बी टी, एंड ये हरिहर और बुक्का के कोर्ट में भी आया था, बिकॉज जो हरिहर एंड बुक्का थे जो कि फाउंडर थे ना सिर्फ विजयनगर एम्पायर के बल्कि जो संगम डायनेस्टी थी उसके, तो हरिहर एंड बुक्का तो ये कंटेम्प्रेरी थे एम बी टी के, तो इस, इस इनके कोर्ट में भी गया था कौन, इब्न बतूता। और इसकी किताब है जिसका नाम है रेहला, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। बाकी भी हम लोगों ने ट्रैवलर्स याद किए थे, जैसे कि, अ, विजयनगर एम्पायर में ही कौन आया था, विजयनगर एम्पायर में ही हमारा आया था फरनाओ नुनीज, ठीक है। फरनाओ नुनीज ये किसके टाइम पे आया था, ये आया था अच्युत देवराय के टाइम पे। Domingo Paes and Duarte Barbosa जो कि पोर्चुगीज ट्रैवलर थे वो किसके टाइम पे आए थे, कृष्णदेव राय के टाइम पे। Alright, moving on towards the next question and that is Meenakshi Amman temple is located on the southern bank of which river. Meenakshi Amman मंदिर किस नदी के दक्षिणी तट पर स्थित है, southern banks of which river? Vaigai, Godavari, Krishna या फिर कावेरी। तो मीनाक्षी अम्मन टेम्पल ये सिचुएटेड है तमिलनाडु के मदुरई में।
मदुरई अगर आपको याद आ रहा हो तो चेरा चोला पांड्या हम लोगों ने पढ़े थे, चेरा पांड्या और यहाँ चोला। चेरा की कैपिटल क्या थी? वंजी। चोला की क्या थी? तंजौर या फिर उरायूर भी थी, ठीक है। और पांड्या की क्या थी? मदुरई। तो मदुरई कैपिटल थी किसकी? पांड्या जो रूलर्स थे उनकी। और उन्होंने ही यहाँ मदुरई में, जो कि टेम्पल्स के लिए बहुत फेमस है, मीनाक्षी अम्मन टेम्पल बनवाया था। आंसर इसका वैगई रिवर होगा। ये हमारी कावेरी रिवर है और कावेरी के नीचे पड़ती है वैगई, यानी वैगई को हम southern most river of India बोल सकते हैं। क्लियर। गोदावरी के रिगार्डिंग हमने क्या पढ़ा था? इसका ओरिजिन कहाँ से होता है? त्र्यंबकेश्वर से होता है, कृष्णा महाबलेश्वर से होता है और कावेरी का ताल कावेरी जो कि कोडागु डिस्ट्रिक्ट ऑफ कर्नाटका में, ये दोनों महाराष्ट्र से ओरिजिन करती हैं। और कावेरी की अगर बात करें तो ये कोडागु डिस्ट्रिक्ट ऑफ कर्नाटका। और बाकी इनकी हम ट्रिब्यूटरीज तो पहले ही देख चुके हैं कि वेन हित, वेन गंगा, पेन गंगा, प्राणहिता, सबरा, मंजरा और इंद्रवती गोदावरी की ट्रिब्यूटरीज है। कृष्णा की क्या है? भीमा, तुंगभद्रा, मालप्रभा, घाटप्रभा, मूसी, कोयना, ये कृष्णा की ट्रिब्यूटरीज हैं। एंड कावेरी में हमने ये पढ़ा था कि जिस भी रिवर के एंड में नी या ती होगा तो वो कावेरी की ट्रिब्यूटरी होगी, एक्सेप्ट इंद्रवती जो कि गोदावरी की ट्रिब्यूटरी है। Talking about some more temple, ये आपका मैग्निफिशेंट मीनाक्षी टेम्पल है। देखिए कितने सारे टेम्पल्स बने हुए हैं कि नहीं, कितने सारे टेम्पल्स बने हुए हैं। तो एक्चुअल में जो मदुरई है उसमें भर भर के टेम्पल आपको देखने को मिलेंगे। It is famous for temples. एक हमारे टाइम पे एक पता नहीं स्टोरी थी कि पोएम थी क्या थी, लेकिन स्कूल डेज में ये हम लोग पढ़ते थे, Madurai which is famous for temples. तो खैर आगे बढ़ते हैं और कुछ और टेम्पल्स देख लेते हैं। टेम्पल्स और देख लेते हैं जो तमिलनाडु में स्थित हैं, जो कि हम पहले पढ़ भी चुके हैं। बृहदेश्वर टेम्पल याद आ रहा है आपको, जहाँ पे हमें हमने फेमस गोपुरम देखा था। गोपुरम आपको ज़्यादातर साउथ के टेम्पल्स में देखने को मिलेगा, जो कि द्रविडियन आर्किटेक्चर में बने होते हैं। गोपुरम होता क्या है? गोपुरम होता है एक तरह का एंट्रेंस, एंट्रेंस बाहर बना होता है। मंडप क्या होता है? मंडप होता है पिलर्ड हॉल, ठीक है। और गर्भगृह क्या होता है? जहाँ पे चीफ डिटी इंस्टॉल होते हैं, जिसको कि चोल डायनेस्टी के रूलर्स ने बनवाया था। ये हमने देखा था बृहदेश्वर टेम्पल। और कौन सा था? बृहदेश्वर दो थे, एक तो तंजौर में जो कि तमिलनाडु में ही है, और दूसरा गंगई कोंडा चोला में जो कि अगेन तमिलनाडु में ही है। और इसको किसने बनवाया था? राजा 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 वन ने, जिनको जिस इसी वजह से इसको हम राजराजेश्वर टेम्पल के नाम से भी जानते हैं। और दूसरा जो गंगई कोंडा चोला में है उसको राजेंद्र वन ने बनवाया था, जिसको हम नेपोलियन ऑफ साउथ इंडिया के नाम से भी उनको जानते हैं, ठीक है। और एक और था ऐरावतेश्वर टेम्पल, जो अगेन ऐरावतेश्वर टेम्पल, ये भी आपका तमिलनाडु में ही है। ऑलराइट, तो ये चोल डायनेस्टी ने इन टेम्पल्स को बनवाया था। और ये जो मधु मीनाक्षी टेम्पल है इसको पांड्या रूलर्स ने बनवाया था। ऑलराइट, और एक और टेम्पल है शोर टेम्पल। वैसे तो बहुत सारे टेम्पल हैं, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, तो शोर टेम्पल है आपका महाबलीपुरम में, या फिर ममल्लापुरम टेम्पल, इसी नाम इसी वजह से इसको बोलते हैं, महाबलीपुरम में टेम्पल है ये। और इसको बनवाया था पल्लव डायनेस्टी के जो रूलर्स थे, ठीक है। एक्चुअल में अगर कभी आपसे पूछे कि द्रविडियन जो आर्किटेक्चर है, Dravidian style of temple architecture है, हमने ये पढ़ा था नॉर्थ इंडिया के जो टेम्पल्स हैं वो नगर स्टाइल में बने हुए हैं, साउथ इंडिया के द्रविड़ स्टाइल में, और बीच के यानी कि सेंट्रल इंडिया में वो वेसरा स्टाइल में बने हुए हैं, जिनको चालुक्य डायनेस्टी के रूलर्स ने इंट्रोड्यूस किया था। तो अगर ये पूछे कि द्रविडियन को किसने इंट्रोड्यूस किया था, तो पल्लव जो हमारे थे पल्लवास, उन्होंने इसको इंट्रोड्यूस किया था। और अगर हम बात करें नगर स्टाइल, तो मेनली क्रेडिट जाता है गुप्ता डायनेस्टी के रूलर्स को। जैसे कि भीतर गांव का एक मंदिर है जो कि बहुत फेमस है, ये कई बार पूछता है कि इंडिया का oldest temple, oldest brick temple कौन सा है, तो आंसर वुड बी भीतर गांव का टेम्पल जो कि कानपुर में है।
आगे बढ़ते हैं। अब ये नहीं कि कानपुर में तो इसलिए इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है अगर आप इसके देखेंगे, ठीक है। What is the density of the population of India as per 2011 census? 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व कितना है। अब ये डेंसिटी होती क्या पॉपुलेशन, तो पॉपुलेशन अलग चीज़ होगी, पॉपुलेशन डेंसिटी अलग चीज़ होगी। पॉपुलेशन डेंसिटी का मतलब होता है, चलिए पहले पॉपुलेशन की बात कर लेते हैं, देन पॉपुलेशन डेंसिटी पे आते हैं। इंडिया की पॉपुलेशन है कितनी 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग, तो ये 1210 मिलियन, ये इंडिया की पॉपुलेशन है, जिसमें कि जो रूरल पॉपुलेशन है वो रफली 833 मिलियन है और अर्बन पॉपुलेशन की अगर हम बात करें तो रफली 377 मिलियन आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। फीमेल और मेल का डिस्ट्रीब्यूशन अगर हम देखें तो मेल रफली 51.54% यहाँ पे मेल्स हैं एंड फीमेल्स की बात करें 48.46% फीमेल परसेंटेज बेसिस पे है पॉपुलेशन। इंडिया की पॉपुलेशन अगर हम बात करें तो इंडिया सेकंड नंबर पे आता है अकॉर्डिंग टू 2011 के सेंसस के, बट अभी नया सेंसस होगा तो ऑब्वियसली हम सरपास कर चुके होंगे चाइना को, which was the most populous country according to 2011 के सेंसस। इंडिया की जो पॉपुलेशन है it is 17.5% of total world's population, of total world's population, पूरी विश्व की जनसंख्या का 17.5% हैं हम लोग। और पूरे विश्व का अगर हम एरिया वाइज बात करें तो इंडिया सिर्फ 2.4% है, लेकिन और इंडिया सेवेंथ लार्जेस्ट कंट्री है वर्ल्ड में, but second most populous country है पूरे वर्ल्ड में। ऑलराइट, एंड टॉकिंग अबाउट कि इंडिया में सबसे कौन सा स्टेट सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड है, तो उत्तर प्रदेश है। सबसे कम पॉपुलेटेड कौन सा स्टेट है, वो सिक्किम है। अब बात कर लेते हैं पॉपुलेशन डेंसिटी की। पॉपुलेशन डेंसिटी होती क्या है, जनसंख्या घनत्व तो होती क्या चीज़ है। तो इसका मतलब होता है कि एक किलोमीटर स्क्वायर में कितने लोग रह रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ये एक स्क्वायर है, ठीक है, स्क्वायर लग तो नहीं रहा प्रॉपरली, लेकिन चलो कंसिडर कर लेते हैं कि ये आपका एक स्क्वायर है विद साइड ऑफ 1 किलोमीटर्स, ठीक है। तो यहाँ भी 1 किलोमीटर, यहाँ भी 1 किलोमीटर, यहाँ भी, यहाँ भी, तो इसका एरिया 1 ये किलोमीटर स्क्वायर हो गया, सिंपल। तो इस यही है कि 1 किलोमीटर का आप स्क्वायर ले लो और उसमें कितने लोग रह रहे हैं उसको बोलते हैं पॉपुलेशन डेंसिटी, ठीक है, जिसको हिंदी में बोलते हैं जनसंख्या घनत्व। इंडिया में अगर हम बात करें अकॉर्डिंग टू 2011 के सेंसस तो ये 382 है, ऑप्शन नंबर फोर्थ यहाँ पे सही आंसर होगा। ऑलराइट, अब यहाँ पे क्वेश्चन ये बन सकता है कि हाईएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी किसकी है और लोवेस्ट किसकी है। तो हाईएस्ट लोवेस्ट जो हम लोगों ने देखिए 2011 के सेंसस की एक वीडियो मैंने अलग से भी क्लास ली थी आई थिंक एक दो हफ्ते पहले, तो उसको आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो उसमें सारी चीज़ें हम लोग कवर कर चुके हैं इसी पूरे फॉर्मेट में, जहाँ पे हमने हाईएस्ट लोवेस्ट स्टेट और यूटी सब देखा था। तो यहाँ पे हाईएस्ट किसका है, हाईएस्ट बिहार का है। Bihar is the most is the state having the most population density, सबसे ज़्यादा जनसंख्या का ना तो बिहार का है। कितना है, 1106। ओवरऑल इंडिया का है 382, यानी कि पर स्क्वायर किलोमीटर 382 ऑन एन एवरेज रहते हैं।
बिहार में 1106 लोग रहते हैं, ठीक। यूटी की अगर बात करेंगे तो यहाँ पे यूटी हो जाएगा हाईएस्ट जिसका दिल्ली, कितना है इसका 11320, इतनी है पॉपुलेशन डेंसिटी किसकी, दिल्ली की, अकॉर्डिंग टू 2011 का सेंसस। लोवेस्ट की अगर हम बात करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा अरुणाचल, ठीक है, अरुणाचल। तो ये इसमें ये मत सोचना एक हज़ार एक सौ छः और एक हज़ार, एक हज़ार नहीं ग्यारह हज़ार है, ध्यान रखना, ऐसा नहीं कि मैंने गलती से लिख दिया है, ठीक है। बिहार से भी 10 गुना पॉपुलेशन डेंसिटी है दिल्ली में, और वो फील भी कर सकते हैं आप जब आप अगर दिल्ली में रहते होंगे या फिर दिल्ली आप कभी गए होंगे तो। अरुणाचल की अगर बात करें तो यहाँ पे फोर्टी, अच्छा अरुणाचल है, अरुणाचल की तो 17 है, 46 उसकी होगी आपकी अंडमान एंड निकोबार जो कि यूटी है, ठीक है, 46, अरुणाचल की 17 है। सबसे कम पॉपुलेशन डेंसिटी स्टेट वाइज अगर हम बात करें, ओवरऑल भी स्टेट यूटी दोनों को इंक्लूड कर लें तो अरुणाचल का ही होगा, ठीक है। तो आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर्थ। अच्छा, पॉपुलेशन ग्रोथ जिसको हम डेकेडल ग्रोथ बोलते हैं वो कितनी है इंडिया की, तो डेकेडल ग्रोथ का मतलब होता है दशकीय वृद्धि, ये है इंडिया की 17.7%। अच्छा, आप कमेंट में आपको बताना, जो कि मैं पहले आपको बता चुका हूँ, इंडिया की एनुअल ग्रोथ रेट कितनी है साल भर दर साल अगर हम बात करें तो एवरेज एनुअल ग्रोथ रेट कितनी है, तो हमने दशकीय वृद्धि बता दी आपको। और सबसे ज़्यादा हमें दशकीय वृद्धि कब देखने को मिली थी, ये 1971 में देखने को मिली थी। 1921 को ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड बोलते हैं 1921 को, बिकॉज यहाँ से पहले पॉपुलेशन बहुत ही स्टैगनेंट थी, यहाँ से एकदम हम फिर रुके नहीं, धड़ाधड़ हमने अपनी पॉपुलेशन को बढ़ाया 1921 से। Alright, highest decadal growth rate in population Meghalaya राज्य की अगर बात करेगा स्टेट, और यूटी की बात करेगा तो answer would be Dadra Nagar and Haveli, जहाँ पे सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन ग्रोथ हमें रिकॉर्ड हुई। सबसे कम अगर पूछ लेगा तो नागालैंड होगा, यहाँ पॉपुलेशन ग्रोथ नहीं, यहाँ पे तो नेगेटिव में हमें देखने को मिला, एक तरह से नेगेटिव पॉइंट फोर सेवन परसेंट, यानी पॉपुलेशन यहाँ पे तो बढ़ने के बजाय कम हुई अकॉर्डिंग टू 2011 का census. Which of the following acts was introduced to regulate the foreign exchange in India in 1973? 1973 में कौन सा एक्ट आया था जिसने कि फॉरेन एक्सचेंज को रेगुलेट करना के लिए एक्ट आया था कि भाई किस तरह से लोग कन्वर्ट करवा सकते हैं, कि कई बार होता है कि इसमें कालाबाजारी भी होती है, तो उसको रेगुलेट करने के लिए, इस इंडस्ट्री को रेगुलेट करने के लिए इस पर्टिकुलर एक्ट को लाया गया था, that was FERA, foreign exchange regulation act. But इसको बाद में रेगुलेट कर, बाद में इसको चेंज कर दिया गया था by FEMA, foreign exchange management act. ये एक्ट आया था 1999 में, उन्नीस सौ निन्यानवे में, तो फेमा रिप्लेस्ड दी फेरा, ठीक है। फॉरेन एक्सचेंज आई होप आप लोग जानते होंगे फॉरेन एक्सचेंज क्या होता है, जैसे कि फॉर एग्जांपल कोई बाहर से रेमिटेंस भेजता है, रेमिटेंस का मतलब होता है कोई अगर बाहर रह रहा है इंडिया का बंदा और वो पैसा कमा रहा है और भारत में भेज रहा है तो उसको रेमिटेंस बोलते हैं, जो कि कौन से हेड में आता है, हमने बैलेंस ऑफ पेमेंट का देखा था पूरा, बैलेंस हेड में ये रेवेन्यू में आएगा या फिर सॉरी करंट में आएगा या फिर कैपिटल में आएगा ये, तो ये करंट अकाउंट में आता है बैलेंस ऑफ पेमेंट की अगर हम बात करें तो। हमने वो पूरा पढ़ा था, अगर आपको याद आ रहा हो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स, जिसमें हमने पढ़ा था कि एस डी आर क्या होता है स्पेशल, तो हमने ये पढ़ा था उसमें फॉरेक्स रिजर्व में।
कि किसी कंट्री के फॉरेक्स रिजर्व किन चीज़ों से मिलकर बनते हैं। एक तो फॉरेक्स से बनेंगे, यानी कि जो आपका कितना फॉरेन करेंसी पड़ा हुआ है, S D R special drawing rights, ठीक है, and R T P that is reserve trying position जो कि आपके I am F में है, गोल्ड, ये डिटरमाइन करते हैं कि किसी कंट्री का फॉरेन एक्सचेंज या फिर एक तरह से बैलेंस ऑफ पेमेंट कितना है। तो जो हमें balance of payment crisis face करना पड़ा था 1990 में, वो इसीलिए बिकॉज हमारा फॉरेन रिजर्व्स खत्म हो गए थे। तो फॉरेन रिजर्व्स एक मेजर पार्ट होते हैं बैलेंस ऑफ पेमेंट का, ठीक है। Talking about this SARFAESI which stands for securitization, वैसे तो फुल फॉर्म पूछेगा नहीं बट फिर भी शॉर्ट में लिख लेते हैं, securitization and reconstruction of financial assets. पूछने को इसे पूछ भी सकता है, ऐसा कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। Financial assets and enforcement of security interest act, ये इसका फुल फॉर्म है। और ये आया कब था? ये 2002 में आया था। इसका मेन काम था, मेन काम ये था इसका, आप इसे ऐसे बोल सकते हैं कि to facilitate the recovery of outstanding loan. Outstanding loan वो लोन होते हैं जो कि जैसे फॉर एग्जांपल कोई लोन लेता है बैंक से, ठीक है, मान लो कि मैंने लिया लोन एक लाख का, ठीक है, मैंने एक लाख का लोन लिया और ये एक लाख का लोन मैं चुक चुका नहीं पा रहा हूँ, या फिर हो सकता है कि मैंने दस हज़ार तो पे कर दिया हो या फिर बीस हज़ार पे कर दिया हो मैंने, तो अस्सी हज़ार मैं पे नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, नहीं मैं डिफ़ॉल्ट कर गया और इस पर्टिकुलर अमाउंट को मैं नॉन परफॉर्मिंग एसेट बोला जाता है, इसको एन पी ए बोला जाता है। तो एन पी ए अगर कभी पूछ ले, एक तो पहले तो फुल फॉर्म क्या होता है, फुल फॉर्म होता है इसका non performing assets, non performing assets. इसका मतलब क्या होता है, ये एसेट परफॉर्म नहीं कर रहा है। इसका मतलब ये होता है कि अब जिसने लोन लिया था अब वो दे नहीं रहा है, यानी कि जो लोन का टाइम पीरियड है वो ओवर ड्यू हो चुका है बाई 90 डेज। अगर 90 दिन से ज़्यादा कोई अगर लोन चुकता नहीं करता, that is called as non performing assets और एनपीए, ठीक है। इसको हम आउटस्टैंडिंग लोन भी बोल देते हैं। तो उसको तुरंत जैसे कि कोई कोलेट्रल रखवाया जाता है ना, जैसे अगर आप लोन लेने जाएंगे तो कुछ गिरवी रखवाया जाएगा, तो तुरंत उसकी आप सेल कर सकते हैं, यानी कि उसकी रिकवरी तुरंत करवाने के लिए इस पर्टिकुलर एक्ट को लाया गया था। एफ आर बी एम क्या है? F R B M stands for fiscal responsibility and budget management act, जो 2003 में आया था। नाम में यह फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी, फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी का मतलब ये हुआ कि जो फिस्कल डेफिसिट है, जो राजस्व का जो घाटा है, उसको कम करना है, उसको कम करना है। फिस्कल डेफिसिट होता क्या है? तो हमें पता है बजट में कई तरह के डेफिसिट होते हैं। डेफिसिट का मतलब होता है घाटा। घाटा तब होता है जब इनकम कम होती है, खर्चे ज़्यादा होते हैं, रेसीट्स कम होती हैं, एक्सपेंडिचर ज़्यादा होते हैं, तब हमें घाटा देखने को मिलता है। घाटा कई तरह का होता है, जैसे कि रेवेन्यू डेफिसिट होता है। तो रेवेन्यू डेफिसिट का मतलब होता है कि revenue expenditure minus revenue receipt. घाटे का मतलब यही होता है कि खर्चा ज़्यादा है, एक्सपेंडिचर ज़्यादा, तो एक्सपेंडिचर से इनकम, इनकम को रेसीट बोलते हैं, क्योंकि रेवेन्यू है तो रेवेन्यू वाला रख देंगे यहाँ पे। फिस्कल डेफिसिट क्या होता है? फिस्कल डेफिसिट होता है टोटल एक्सपेंडिचर। जब मैं टोटल एक्सपेंडिचर की बात करता हूँ, इसका मतलब है कि मैंने रेवेन्यू एक्सपेंडिचर भी ले लिया, मैंने कैपिटल एक्सपेंडिचर भी ले लिया। अगर आपको रेवेन्यू कैपिटल एक्सपेंडिचर समझ नहीं आ रहे, इसका मतलब आपने पीछे के लेक्चर्स नहीं देखे, बिकॉज इसको मल्टीपल टाइम्स कर चुके हैं। तो टोटल एक्सपेंडिचर में आप टोटल रेसीट्स को घटा दीजिए, टोटल इनकम को घटा दीजिए, टोटल रेसीट्स को एक्सक्लूडिंग बोरोइंग्स, क्योंकि जो बोरोइंग्स हैं वो आपकी इनकम नहीं है, वो लग रही है इनकम है लेकिन वो आपको चुकता करनी है विद ब्याज, तो इसलिए उसको आप हटा दीजिए, एक्सक्लूड कर दीजिए। और एक होता है हमारा primary deficit. Primary deficit, deficit होता है फिस्कल डेफिसिट में आप इंटरेस्ट पेमेंट को माइनस कर दो। जब आप बोरोइंग करते हो, जब आप लोन लेते हो जो कि कैपिटल अकाउंट में आता है, इतना तो पता है ना, अगर आप बोरो, हम बोरो करते हैं तो उसको कैपिटल रिसीट बोलते हैं, बिकॉज उससे हमारी लाइबिलिटी बढ़ रही है क्योंकि वो हमें लोन चुकता करना है विद इंटरेस्ट। उसमें अगर हम इंटरेस्ट पेमेंट घटा दें फिस्कल डेफिसिट में तो हमें प्राइमरी डेफिसिट देखने को मिल जाता है। ठीक, विच ऑफ द फॉलोइंग, तो ये हो गया ना, हाँ, which of the following is not covered under the definition of a urban settlement as per the census of India. तो कौन सा इसमें कवर्ड नहीं है under the urban settlement? More than 75% of population engaged in primary sector, ये डेफिनेशन में नहीं इंक्लूड होगा। कारण प्राइमरी सेक्टर मतलब जैसे कि हमारा एग्रीकल्चर हो गया, वैसे प्राइमरी सेक्टर का मतलब थोड़ा बड़ा टर्म है, जैसे कि इसमें सारी वो एक्टिविटीज़ आ जाएंगी जो डायरेक्टली नेचर से इन्वॉल्व है, जैसे फॉर एग्जांपल माइनिंग हो गया, फिशिंग हो गया, जो डायरेक्टली नेचर से इन्वॉल्व है, तो सब प्राइमरी सेक्टर में आएंगे। बट मेनली हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर सबसे इसका बड़ा कंपोनेंट है, इसीलिए हम प्राइमरी सेक्टर को एग्रीकल्चर सेक्टर बोल देते हैं, जैसे कि सेकेंडरी सेक्टर को मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर बोल देते हैं, जैसे कि हम टर्शरी सेक्टर को सर्विस सेक्टर बोल देते हैं। ठीक है, तो आप खुद ही सोचिए कि अर्बन सेटलमेंट है ये, रूरल सेटलमेंट की बात नहीं हो रही है। तो अगर रूरल होता तो हम बोलते हैं कि अगर 75% से ज़्यादा जनसंख्या एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व है तो हम उसको रूरल बोलेंगे, लेकिन ये अर्बन है तो ये नहीं होगा। एक्चुअल में ये डेफिनेशन है कि more than 75% of the population should not be engaged in the primary sector, वो किसी और सेक्टर में होना चाहिए, तभी तो हम अर्बन बोलेंगे। पॉपुलेशन डेंसिटी 400 पर्सन पर स्क्वायर किलोमीटर ज़्यादा होनी चाहिए, population size should be more than 5000 person, presence of municipality, corporation etcetera, जो हमारी डिफरेंट तरह की अर्बन लोकल बॉडीज़ होती हैं उनमें से किसी एक की प्रेजेंस होनी चाहिए, जैसे म्यूनिसिपैलिटी, कॉरपोरेशन, कंटोनमेंट बोर्ड, ये सब अगर हैं इनमें से कोई भी एक, तो उसको हम अर्बन सेटलमेंट बोलेंगे। अर्बन लोकल बॉडीज़ की अगर हम बात करें तो इनको हमने किस पर्टिकुलर अमेंडमेंट से कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दिया था? सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट से दिया था, जहाँ पे हमने ट्वेल्थ शेड्यूल जोड़ा था, हमने part number nine A of the constitution जोड़ा था, हमने आर्टिकल नंबर 243 पी से लेके 243 जेड जी तक इनको इंट्रोड्यूस किया था। ठीक, और father of local self government किसको बोलते हैं? रिपन जी को बोलते हैं। ठीक है, इरविन को नहीं, तो रिपन को बोलते हैं father of local self government. आगे बढ़ते हैं और बाकी आप सारी चीज़ें रिकॉल कर सकते हैं रिपन से। Ilbert bill controversy, repeal of vernacular press act, first factory act, Hunter education commission, ये सारी चीज़ें जो हैं रिपन जी के टाइम पे ही हुई थी। ठीक है, और इनके टाइम पे इंडिया का पहला कंप्लीट और synchronise census in the year 1881 हुआ था। 1872 में मेयो के टाइम पे इनकम्प्लीट सेंसस हुआ था, 1881 में पहला कंप्लीट सेंसस हुआ था। Prerna Shrimali is an exponent of which of the following Indian classical dance forms. तो प्रेरणा श्रीमली किसकी एक्सपोनेंट है? ओडिसी, सतरिया, कथक या फिर भरतनाट्यम? सही आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन नंबर थर्ड। ओडिसी के रिगार्डिंग हमने कल क्या क्या पढ़ा था?
हमने पढ़ा था इसके फादर कौन है, गुरु पंकज चरण दास हैं। और भूटान के प्रधान माधवी से मिलने उड़ीसा आए और संजू और साहू और विजय ने ये बात संजू और साहू को बता दी। हमारी ट्रिक थी ओडिसी के सारे एक्सपोनेंट को याद करने की ट्रिक, जो कि हमने देखा था कि Odissi one of the eight classical dances of India में है उड़ीसा से। तो भूटान से शगुन भूटानी, प्रधान से गंगाधर प्रधान, माधवी से माधवी मुदगल, विजय से विजयनी सतपति, संजू से संजू सैमसन और साहू से हमारे सुधाकर साहू। ठीक है, तो ये हम लोगों ने इसको सारे याद किए थे। सतरिया में भी कल हम लोगों ने याद किया था, सतरिया के फादर किसको बोलते हैं, गुरु शंकर देव को, जिन्होंने फिफ्टीन सेंचुरी में सर सतरिया को असम में इंट्रोड्यूस किया था। ये वैष्णवाइट फॉर्म ऑफ डांस है। दो हज़ार सन 2000 में क्लासिकल डांस का इसको दर्जा मिला था। बोर गीत नाम के जो म्यूजिक होता है उसमें इसमें इस, इस डांस को परफॉर्म किया जाता है। ठीक है, और अगर सिर नेम में सैकिया मिलेगा हमें तो उसका आंसर सतरिया ही होगा, हमने ये पढ़ा था। भरतनाट्यम भी हम लोग देख चुके हैं, तो आंसर इसका कथक होगा, जो कि इसके बारे में हमने कल पढ़ा था। ठीक है, कि आपको सर नेम अगर महाराज देखने को मिल जाए तो कथक से एसोसिएटेड होगा, जैसे बिरजू महाराज, लच्छू महाराज। तो बिरजू महाराज जो हैं, अगर इनकी बात करें, बिरजू महाराज, तो ये किस पर्टिकुलर घराने से बिलोंग करते हैं, तो ये कालका बिंदादीन घराने से बिलोंग करते हैं। कालका बिंदादीन घराना, ये चीज़ ध्यान रखना। और अगर हम बात करें और कुछ कथक के एक्सपोनेंट, तो जैसे कि शोभना नारायण, ठीक है, इसकी भी ट्रिक पड़ी हुई है। ठीक है, कि आपका एक दोस्त है वो नास्तिक है, तो आप उसको बता रहे हो कि ऐसे करके, अरे महाराज ऐसे करके कि भगवान में आस्था रखो, तो सारी वो ट्रिक पड़ी हुई है, उसको आप देख सकते हैं। तो उम्मीद है कि आपको पता होगी, तो बस मैं आपको यहाँ, यहाँ पे रिवीजन करवा रहा हूँ। शोभना नारायण, ठीक है, अस्थाना सिस्टर्स, ठीक है, कामिनी अस्थाना और नलिनी अस्थाना, दो अस्थाना हमारी सिस्टर्स हैं। ठीक है, जैसे झावेरी सिस्टर्स किससे एसोसिएटेड है, मणिपुरी से, तो वैसे अस्थाना सिस्टर्स कथक से। ईश्वरी प्रसाद बहुत इंपॉर्टेंट है, because ईश्वरी प्रसाद हमारे फाउंडर भी हैं किसके, लखनऊ घराना के। ठीक है, he is the founder of Lucknow gharana. देखिए होता क्या, ये जो एक्सपोनेंट वाले क्वेश्चन होते हैं ना, तो इसमें एक तो होते हैं थोड़े एवरग्रीन टाइप, जैसे बिरजू महाराज, लच्छू महाराज, ये सब हमारे, ठीक है, और ईश्वरी प्रसाद। और एक होते हैं कि जो अभी लेटेस्ट में चल रहे हैं, जैसे कि अभी प्रेरणा श्रीमली ये लेटेस्ट में भी चल रही हैं, तो इनके पूछे जाने के चांसेस थोड़े ज़्यादा बढ़ जाते हैं, तो एवरग्रीन वालों के और जो लेटेस्ट पूछे जाएंगे, जैसे प्रेरणा श्रीमली है, हो सकता है आज से एक साल बाद ये उतनी रिलेवेंट ना रहे, फिर बिल्कुल भी रिलेवेंट ना ना रहे और कभी क्वेश्चन आए ही ना इस इन पे, ठीक है, तो ये भी हो सकता है क्योंकि उतना ज़्यादा एवरग्रीन नहीं, एवरग्रीन जैसे बिरजू महाराज, लच्छू महाराज, लेकिन ये प्रेरणा श्रीमली अभी के भी क्वेश्चन पूछा गया तो आगे पूछे जाने के क्वेश्चन पूछे जाने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। ठीक है, कुमुदिनी लखिया, ठीक है, कुमुदिनी लखिया, अदिति मंगलदास, अदिति मंगलदास, ये हमारे एसोसिएटेड हैं कथक से। Two major programs were launched in the 1960s, popularly known as the Green Revolution. तो दो प्रोग्राम्स को लॉन्च किया गया था जिनको हम ग्रीन रेवोल्यूशन बोलते हैं। तो जब हम ग्रीन रेवोल्यूशन बोलते हैं ना, तो ये दो प्रोग्राम है, एक तो intensive agriculture area programme and intensive agriculture development programme. तो अगर हम बात करें इंटेंसिव एग्रीकल्चर एरिया प्रोग्राम, तो ये 1964 के टाइम पे इंट्रोड्यूस हुआ था। इंटेंसिव एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम 1961 के टाइम पे इंट्रोड्यूस हुआ था। पहली बात तो ये है कि इंटेंसिव एग्रीकल्चर एरिया, ठीक है। पहली बात तो ये कि इरिगेशन प्रोग्राम और ये नहीं होंगे, ठीक है, जो यहाँ पे लिखे हुए इरिगेशन प्रोग्राम। आंसर इसका मोस्ट प्रॉब्ली बी होना चाहिए और सेकंड ही आई थिंक ये आईएमडी में ये क्वेश्चन पूछा गया था और, अ, भले इसने आई थिंक जो ऑफिशियल आंसर की आई थी ना उसमें इसने सेकंड ऑप्शन ही माना था, बट मेरे अकॉर्डिंग ये गलत है। मतलब गलत इस सेंस में है, ये तो सही है कि इंटेंसिव एग्रीकल्चर एरिया प्रोग्राम था, इंटेंसिव एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम था, बट ईयर डिफरेंट है यहाँ पे। एग्रीकल्चर एरिया प्रोग्राम 1964 के टाइम पे आया था, डेवलपमेंट प्रोग्राम 1961 के टाइम पे आया था। अब पता नहीं ऑब्जेक्शन रेस किया गया नहीं किया गया, क्या हुआ, लेकिन हाँ जो आंसर की आई थी ओरिजिनली उसमें ये सेकंड ऑप्शन इन लोगों ने सही माना था, ठीक है। तो इसमें था क्या, इसमें यह था कि भाई डेवलपमेंट करेंगे, जैसे इंटेंसिव एग्रीकल्चर एरिया प्रोग्राम में ये था कि हम साइंटिफिक मतलब एंड प्रोग्रेसिव एग्रीकल्चर पे फोकस करेंगे, यानी कि जैसे मैकेनाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर करेंगे, नई नई मशीन्स इंट्रोड्यूस करेंगे। और इंटेंसिव एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम वही सेम चीज़ है कि हम हाई यील्ड वैरायटी सीड का इंट्रोडक्शन करेंगे, फूड क्रॉप से फोकस करेंगे, सो that जो पहले तो फूड की डिमांड है वो हम पूरी कर सकें। तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पे सही आंसर होगा। ऑलराइट, बाकी हमें पता है कि father of green revolution in India जो एम एस स्वामीनाथन है, इनको भारत रत्न देने की अभी घोषणा की गई है along with five other persons. Father of green revolution across the world हम नॉर्मन बॉर्लॉग को जानते हैं। M S Swaminathan is also the first person to receive the world food prize. And हमें यह भी पता है कि ग्रीन रेवोल्यूशन जो टर्म है ये किसने कॉइन किया था, विलियम गॉड ने कॉइन किया था। सबसे पहले लैटिन अमेरिकन और मेक्सिको जैसी कंट्रीज में इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। एंड उसके बाद इंडिया में नाइनटीन सिक्सटीज़ के टाइम पे ड्यूरिंग दी कौन सा फाइव ईयर प्लान चल रहा होगा, during the third five year plan जो है इनको इंट्रोड्यूस किया गया था इंडिया में, ठीक। और हाई यील्ड वैरायटी सीड्स को इंट्रोड्यूस किया गया था। और इसका पहला phase rich and affluent states of Andhra, Punjab, यहाँ पे फोकस था ये। ऑलराइट, आगे बढ़ते हैं और इसके जो डाउन साइड्स हैं उसको हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं कि इसके डाउन साइड्स क्या कहते हैं। लेटेंट रिसोर्सेज रेफर टू, गुप्त संसाधन का मतलब क्या होता है, तो इनका मतलब होता है potential resources, option number second. Latent का मतलब होता है छुपा हुआ, गुप्त। जैसे कि हम बोलते हैं ना, आपने फिजिक्स में पढ़ा होगा लेटेंट हीट। जैसे आपने ये चीज़ पढ़ी होगी कि अगर आप पानी, अगर आप मतलब कोई मान लो पानी से जल जाओ, ठीक है, या फिर आग से जल जाओ, ठीक है, और दूसरा है कि आप भाप से जल जाओ, स्टीम से, तो किसमें ज़्यादा एक तरह से आपको, आप ज़्यादा ज़्यादा आपको क्षति पहुंचेगी, ज़्यादा आपको नुकसान किसमें होगा, स्टीम में होगा, भाप में होगा। क्यों? क्योंकि भाप जो है उसमें लेटेंट हीट है, छुपी हुई हीट है, तो ज़्यादा आपको नुकसान होगा। तो लेटेंट जैसे नहीं है कि आपके अंदर काफ़ी सारे टैलेंट छुपे पड़े हुए हैं लेकिन आप उनको देख नहीं रहे, तो आपके अंदर लेटेंट या फिर हिडन टैलेंट है, यानी आपके अंदर पोटेंशियल पड़ा हुआ है लेकिन आप उसको यूटिलाइज नहीं कर रहे हैं। तो option number second. What do you call a spherical mirror whose reflecting surface is curved outwards? आप उस गोलाकार दर्पण को क्या कहते हैं जिसकी परावर्तक सतह बाहर की ओर मुड़ी होती है? तो सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं मिरर होते कितने टाइप्स के हैं। तो मिरर दो टाइप्स के होते हैं, दो तरह के होते हैं। एक तो होता है प्लेन जिसको हम समतल दर्पण बोलते हैं, और दूसरा होता है स्फेरिकल यानी कि गोलाकार जिसको हम बोलते हैं। समतल और गोलाकार। समतल में ये खासियत होती है, समतल ये समतल है कि एकदम प्लेन होता है, कोई कर्व नहीं होता है, और इसमें इमेज फॉर्मेशन हमें पता होना चाहिए कि इसमें किस तरह का इमेज फॉर्मेशन होता है। तो इमेज फॉर जिसको हम डेली बेसिस पे यूज़ करते हैं, जो आप लोग खुद को देखते हैं मिरर में, वो एक तरह का प्लेन मिरर है।
और खुद को कैसे देख पाते हैं? Because इस मिरर में एक साइड जो होती है वो पॉलिश्ड होती है। पॉलिश इसलिए करना पड़ता है, नहीं तो फिर रिफ्लेक्शन होगा नहीं, खुद को आप नहीं देख पाएंगे, रिफ्रैक्शन हो जाएगा, तो इसलिए पॉलिश किया जाता है। ये जो मैंने यहाँ पे इस तरह से ड्रॉ किया, ये ये दिखाने के लिए कि इसका उधर वाला राइट हैंड साइड जो है वो पॉलिश्ड है। तो यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल आप खड़े हुए हैं, ठीक है, खुद को मिरर में देख रहे हैं, और मिरर में जब आप खुद को देखेंगे तो आपकी जो इमेज बनती है वो एक्चुअल में यहाँ बनती है मिरर के पीछे, सेम साइज़ की बनती है और सेम डिस्टेंस पे बनती है। अगर ये दस मीटर के डिस्टेंस है तो ये भी दस मीटर के डिस्टेंस होगी, ये जो साइज़ होगा वही साइज़ होगा। वो गलती से अब यहाँ पे एक्यूरेट मैं बना नहीं सकता हूँ, ठीक है, इतनी भी अच्छी मेरी ड्राइंग नहीं है, तो ये सेम साइज़ का होगा। तो ध्यान रखना कि जो image formation by plane mirror होता है वो कैसा होता है, सेम साइज़ का होता है, इमेज बनता है, सेम डिस्टेंस पे बनता है, ठीक है, सेम साइज़ का सेम डिस्टेंस पे। और ये आपका किस तरह का इमेज होता है, ये होता है आपका virtual and erect. Virtual and erect का मतलब क्या है, वर्चुअल इसलिए है because mirror के दूसरे साइड बन रही है, तो इसको हम बोलेंगे आभासी, ठीक है, आभासी। बट ये ध्यान रखना है आपको हमेशा, इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखना है कि जो इमेज वर्चुअल होती है वो हमेशा इरेक्ट होती है। इरेक्ट का मतलब होता है सीधी। अब आपका सिर ऊपर है तो सिर नीचे तो नहीं हो गया ना, सिर अभी भी ऊपर है, पैर अभी भी नीचे है, ठीक है। बट ये जो इमेज बनेगी that will be laterally inverted. Laterally inverted का मतलब ये हुआ कि लेफ्ट का राइट हो जाना, राइट का लेफ्ट हो जाना। आपका लेफ्ट हैंड राइट हैंड बन जाता है, राइट हैंड लेफ्ट हैंड बन जाता है, यानी आपकी लेफ्ट की चीज़ राइट बन जाती है, राइट की चीज़ लेफ्ट बन जाती है। इसको हम लेटरल इन्वर्जन बोलते हैं। तो again repeat, same size same distance पे वर्चुअल एंड इरेक्ट और लेटरली इन्वर्टेड आपकी इमेज बनती है। अब ये स्फेरिकल मिरर क्या होते हैं? स्फेरिकल मिरर वो मिरर होते हैं जिनका एक साइड या फिर ये कर्व्ड होते हैं। तो ये कर्व्ड इस तरह से माना जाता है कि स्फेरिकल मिरर पहले बोला क्यों जाता है, तो सबसे पहली बात तो ये है कि स्फेरिकल मिरर जैसे एक ये, ये एक इस तरह का होता है जिसको कि हम कॉन्केव मिरर बोलते हैं, और एक इस तरह का होता है जिसको कि हम कॉन्वेक्स मिरर बोलते हैं, या फिर इसको इस ऐसे ही ड्रॉ कर लो आप, या चलो ऐसे ही यहाँ पे कर लेते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसमें आपने एक चीज़ ऑब्जर्व की क्या कि मैंने यहाँ पे जो ये लाइंस ड्रॉ करी ये दिखाने के लिए पॉलिश कहाँ पे है, तो पॉलिश यहाँ पे है जो कर्व्ड आउटवर्ड साइड है, ये कर्व्ड आउटवर्ड साइड है और ये कर्व्ड इनवर्ड साइड है। तो मैंने कर्व्ड आउटवर्ड साइड वाले में इसको पेंट कर दिया, यानी कि अब अगर मुझे रिफ्लेक्शन करवाना है तो रिफ्लेक्शन ये कर्व्ड इनवर्ड वाली साइड से होगा, सिंपल सी बात है। तो या अगर दूसरे वाले में अगर बात करें तो अंदर की साइड मैंने क्या कर दिया, पेंट कर दिया, इसको पॉलिश कर दिया है। तो अब अगर मुझे रिफ्लेक्शन करवाना है तो इसकी बाहर वाली साइड से करवाना होगा। जैसे कि अगर मिरर है तो मिरर की दूसरी साइड में पॉलिश होती है तो हम इस इस साइड से करवाते हैं, ठीक है, सिंपल। तो यहाँ पूछ रहा है कि reflecting surface is curved outwards, तो reflecting surface is curved outward किसमें है, रिफ्लेक्टिंग सरफेस कर्व्ड आउटवर्ड इसमें है। अब इसको हम स्फेरिकल मिरर क्यों बोलते हैं, तो ऐसा आ, मतलब इनका शेप रहता है कि ऐसा लगता है कि जैसे स्फीयर से निकाले गए हों, जैसे कि पूरा गोल, गोलार्ध स्फीयर है तो ये देख सकते हैं आप कि ये यहाँ से स्फीयर से निकाला गया। ये कर्व्ड इनवर्ड वाली साइड है तो कॉन्वेक्स इसको मिरर बोलेंगे, और कर्व्ड आउटवर्ड जिसमें जिसमें कि रिफ्लेक्टिंग सरफेस कर्व्ड इनवर्ड होती है तो उसको हम कॉन्केव मिरर बोलते हैं। ये डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है, अभी फिजिक्स मैंने पढ़ाया था तो इस चीज़ को मैंने बताया भी था कि इस पर क्वेश्चंस आते हैं, तो आंसर यहाँ कोई कॉन्वेक्स मिरर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। ठीक है, इनके हम यूजेस देख लेते हैं कि इनके यूजेस क्या होते हैं दोनों के, यानी कॉन्वेक्स और कॉन्केव के। ठीक है, कॉन्वेक्स एंड कॉन्केव के। तो कॉन्वेक्स एक तरह का डाइवर्जिंग मिरर की तरह बिहेव करता है। ये किस तरह बिहेव करता है? डाइवर्जिंग मिरर के तौर पे बिहेव करता है। इसको हिंदी में उत्तल दर्पण बोलते हैं। तो डाइवर्जिंग मिरर करता है तो इसका मतलब ये है कि ये बहुत सारी चीज़ों को एक छोटे से फ्रेम में हमें दिखा देता है। जैसे कि हम जो गाड़ियों में जो हमारा एक मिरर लगा होता है जहाँ जिसके थ्रू हम पीछे देखते हैं, जिसको हम रियर व्यू मिरर बोलते हैं, तो वो कॉन्वेक्स मिरर ही होता है। Reflector, reflector for street lights जो यूज़ करते हैं वो भी आपका कॉन्वेक्स मिरर ही होता है। जो सन ग्लासेस यूज़ करते हैं, सन ग्लासेस वो भी आपके कॉन्वेक्स ही होते हैं। कॉन्केव की अगर बात करें तो ये कॉन्वर्जिंग मिरर होता है। इसको हम कहाँ कहाँ पे यूज़ करते हैं? तो इसको हम यूज़ करते हैं शेविंग मिरर के तौर पे, शेविंग मिरर। ठीक है, अब शेविंग मिरर के तौर पे क्यों यूज़ करते हैं? तो कॉन्केव हम वहाँ वहाँ पे यूज़ करेंगे जहाँ पे हमें छोटी चीज़ को थोड़ा मैग्नीफाई करके देखना होता है। तो एक कॉन्केव मिरर एक तरह से मैग्नीफाइंग मिरर के तौर पे बिहेव करता है। जब हमें छोटी चीज़ बड़ा करके देखना होता है तो हमें फेस को जब हम शेव कर रहे होते हैं थोड़ा सा मैग्नीफाइड फॉर्म में देखना होता है, तो इसलिए हम शेविंग मिरर में इसका यूज़ करते हैं। या फिर जो डेंटिस्ट यूज़ करेंगे, अब डेंटिस्ट आपके दांतों के बीच में उसको अगर कुछ देखना है, ठीक है, तो बहुत कोई छोटी सी चीज़ है, अगर उसमें वो कॉन्वेक्स यूज़ करने लगेगा तो और छोटी हो जाएगी, उसको दिखेगी नहीं, तो इसलिए वो कॉन्केव का यूज़ करता है, which is kind of converging mirror, या फिर मैग्नीफाइंग मिरर के तौर पर बिहेव करता है। हेडलाइट हो गया, हेडलाइट हो गया आपका, टॉर्च लाइट हो गया, ठीक है, टॉर्च लाइट, और सोलर, सोलर ब्लास्ट फर्नेस जो होता है उसमें भी हम कॉन्केव मिरर का ही यूज़ करते हैं, ठीक है, सोलर ब्लास्ट फर्नेस। ऑलराइट, आगे बढ़ते हैं। Eleventh, which of the following spheres और activities is least suited for the privatisation in an economy. तो प्राइवेटाइजेशन के लिए सबसे कम सूटेड कौन सी है इकोनॉमी में अगर हम बात करें? प्राइवेटाइजेशन का मतलब ये होता है कि गवर्नमेंट अपनी शेयर होल्डिंग बेच के प्राइवेट प्लेयर को एक मेजर शेयर दे रहा है, यानी कि प्राइवेट प्राइवेटाइजेशन का मतलब होता है कि प्राइवेट प्लेयर्स के हाथ में अब कंट्रोल जा रहा है पूरी तरह से। It is similar to disinvestment but not same as disinvestment. Disinvestment विनिवेश का मतलब होता है कि गवर्नमेंट ने कुछ हिस्सेदारी बेच दी, हो सकता है कंट्रोल अभी भी उसके पास हो। प्राइवेटाइजेशन का मतलब है ये पक्का हो गया है। डिसइन्वेस्टमेंट में भी हो सकता है कि हो सकता है कि पूरी तरह से चला गया हो प्राइवेट प्लेयर्स के हाथ में, लेकिन प्राइवेटाइजेशन का मतलब यही होता है कि साफ साफ कि जो ओनरशिप है वो प्राइवेट प्लेयर्स के हाथ में चली गई है। तो हम लॉ एनफोर्सिंग एक्टिविटीज़ को प्राइवेट प्लेयर्स के हाथ में नहीं दे सकते, it is not that much suitable, ठीक है। ट्रेडिंग एक्टिविटीज़ को दे सकते हैं, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल ज़ेरोधा हो गया, ठीक, कई सारे एप्लीकेशंस आते हैं, तो सब प्राइवेट है, कोई कोई गवर्नमेंट का थोड़ी ना है। अब बस ये कि सेबी उनको रेगुलेट करता है, security and exchange board of India जो 1988 में बना था, बट 1992 में सेबी एक्ट आया था जिसके तहत इसको स्टैट्यूटरी स्टेटस मिला था, ठीक है। तो बट अभी भी कौन इसमें है, प्राइवेट प्लेयर्स ही खेलते हैं। तो एग्रीकल्चर प्रोडक्शन एक्टिविटीज़ इसमें भी प्राइवेट प्लेयर्स हैं, इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन एक्टिविटीज़ में भी प्राइवेट प्लेयर्स हैं, बट लॉ जब एनफोर्स करने की बात आती है तो वो हम प्राइवेट प्लेयर्स के हाथ में नहीं छोड़ सकते हैं, नहीं तो वो अपने अपने वाले जो अपने इंटरेस्ट वाले हैं उनको फेवर करेगा, सिंपल सी बात है। Which of the following is the drawback of the barter system of exchange, निम्नलिखित में से कौन सा विनिमय की वस्तु विनिमय प्रणाली का दोष है, यानी कि ड्रॉबैक है बार्टर सिस्टम ऑफ एक्सचेंज का। बार्टर सिस्टम क्या होता है? बार्टर सिस्टम होता है कि जहाँ पे जैसे फॉर एग्जांपल ये दो पर्सन हैं, अभी आप दुकान में जाते हैं, ठीक है, अभी आप दुकान में जाते हैं तो अगर आपको मान लो कि कुछ सामान खरीदना है तो आप करेंसी देते हैं, पैसे देते हैं और आपको वो सामान मिल जाता है। बार्टर सिस्टम में जो पहले एग्जिस्ट किया करता था, बहुत पहले ये होता था, जैसे कि फॉर एग्जांपल हम बोल सकते हैं हड़प्पन सिविलाइजेशन है, फिर उससे भी पहले का बार्टर सिस्टम एग्जिस्ट करता था। बार्टर सिस्टम में ये होता है कि जैसे फॉर एग्जांपल मुझे चाहिए राइस, ठीक है, मुझे चाहिए राइस, या फिर आप, मेरे पास है राइस, आपके पास है वीट, ठीक है, आपके पास है वीट, मुझे चाहिए वीट और आपको चाहिए राइस, तो हम क्या करेंगे, दोनों एक दूसरे से एक्सचेंज कर लेंगे, ठीक है। लेकिन इतना आसान होता नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल चलो मेरे पास वीट नहीं है, वीट है भी तो भी, लेकिन चलो मेरे पास एप्पल पड़े हुए हैं, ठीक है, मेरे पास सेब है, यहाँ पे मेरे पास सेब पड़े हुए हैं, तो अब ये कौन डिसाइड करेगा कि एक किलो राइस के लिए मुझे कितने एप्पल देने हैं? मैं ये बोलूँगा नहीं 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 एप्पल तो तुम बोलोगे कि भाई एक किलो राइस के लिए मेरे को कम से कम वही ना कि दो किलो एप्पल चाहिए। तुम बोलोगे पागल हो गए क्या, दो किलो एप्पल तो बहुत महंगे हैं, इतना इतना नहीं चलेगा डेढ़ किलो। तो एक तरह से इसमें ट्रांजैक्शन करना बड़ा बड़ा मुश्किल वाला काम है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, यहाँ पे डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स वाली चीज़ आती है। इसका मतलब ये होता है कि दोनों लोग डिमांड करेंगे सेम चीज़। जैसे कि अगर आपको एप्पल चाहिए ही नहीं तो आप राइस बेचेंगे ही नहीं, और मुझे तो राइस खरीदने हैं, तो फिर होगा ही नहीं कभी ट्रांजैक्शन। तो यानी कि आपको एप्पल की नीड होनी चाहिए और मुझे राइस की नीड होनी चाहिए, तभी ट्रांजैक्शन हो पाएगा, ठीक। एक तो ये। दूसरा, it is difficult to carry forward one's wealth under the barter system, यानी कि आपके पास बहुत सारा चावल पड़ा हुआ है, ठीक है, चावल पड़े पड़े तो सड़ जाएगा ना, ख़राब हो जाएगा, तो आपकी करेंसी तो चली गई, आपकी वेल्थ तो गायब, ठीक है। तो ये है तो ऑप्शन नंबर। और हाँ, वेल्थ से आपको याद आना चाहिए, कल हम लोगों ने पढ़ा था कि वैदिक एज के टाइम पे वेल्थ का को कौन डिटरमाइन करता था, तो वेल्थ को डिटरमाइन करने का काम होता था काऊ को, ठीक है। वॉर फॉर काऊ को क्या बोलते थे, गविष्ठी बोलते थे, गविष्ठी, ठीक है। एंड गवेषणा बोलते थे सर्च फॉर काउस को, ठीक है। What was Gaveshana? Gaveshana was search for cows. और दुहित्री कौन होता था, जो गाय को दूहता था, यानी कि एक तरह से उनका मिल्क एक्सट्रैक्ट करता था, जो, जो कि यूजुअली डॉटर होती थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं thirteenth, which of the following was the first reform organisation of nineteen century in Maharashtra. निम्नलिखित में से कौन सा उन्नीसवीं सदी के महाराष्ट्र का पहला सुधार संगठन था? तो सुधार संगठन की अगर हम बात करें सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट में, तो सबसे पहला कौन था? सबसे पहला था हमारा ब्रह्मो समाज। अगर हम देखें, राजा राम मोहन रॉय जी ने इसको फाउंड किया था 1828 में। इसका प्रिकर्सर था 1814 में बना आत्मीय सभा। इसीलिए हम राजा राम मोहन रॉय को फादर ऑफ इंडियन रेनेसांस के नाम से जानते हैं, जिन्होंने Sambad Kaumudi, Miratul Akhbar, gift of monotheism, precepts of Jesus नाम के कुछ मतलब एक तरह से लेख लिखे, ठीक।
नाइनटीन सेंचुरी की बात हो रही है महाराष्ट्र में। ये अगर बात करें ब्रह्मो समाज तो ये कैलकाटा में फॉर्म हुआ था। महाराष्ट्र में अगर बात करें तो प्रार्थना समाज, परमहंस सभा ये बने थे, ठीक है। बट यहाँ पूछ रहा है फर्स्ट रिफॉर्म ऑर्गेनाइजेशन, तो अब अगर फर्स्ट पूछ रहा है तो प्रार्थना जो समाज है ये बना था आपका 1867 में, ठीक है। एंड जो परमहंस सभा है ये 1849 में बना था। तो यहाँ पे फर्स्ट पूछ रहे हैं ना, दोनों ही महाराष्ट्र में बने थे, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। परमहंस सभा किसने बनाई थी? दादोबा पंडुरंग ने। दादोबा पंडुरंग, इसको भी पंडुरंग जी ने बनाई थी, लेकिन ये थे आत्माराम पंडुरंग, आत्माराम पंडुरंग। बाद में इसको ज्वाइन कर लिया था एम जी रानाडे ने, लेकिन फाउंडर नहीं थे एम जी रानाडे, ठीक है। केशव चंद्र सेन भी इसमें थे, जो कि ब्रह्मो समाज ऑफ इंडिया लेके निकल गए थे, अगर आपको याद हो 1867 में ब्रह्मो समाज जिन्होंने ज्वाइन किया था, याद है आपको ब्रह्मो समाज 1828 में, फिर 1839 में क्या हुआ था, तत्वबोधिनी सभा जो कि देवेंद्रनाथ टैगोर ने बनाया था, इसको मर्ज कर दिया था इसके साथ। देन उसके बाद इन्होंने केशव चंद्र सेन की इसमें एंट्री करवाई थी, बाद में उन्हीं के साथ फूट डल गई, तो ये आदि ब्रह्मो समाज लेके चले गए हमारे देवेंद्रनाथ टैगोर, और केशव चंद्र सेन के पास बचा ब्रह्मो समाज ऑफ इंडिया, ठीक। बात करें सत्यशोधक समाज की तो ये 1873 में बनता है, ये भी महाराष्ट्र में बनता है, और ये ज्योतिबा फूले, फिर ज्योति राव फूले, इनकी वाइफ थी सावित्री बाई फूले, जिनके नाम पे महाराष्ट्र में पुणे में यूनिवर्सिटी भी है। She is considered as the first women teacher of our country, ठीक है। इनके आ, कुछ राइटिंग्स हैं ज्योतिराव फुले के, एक तो आ, गुलामगिरी, गुलामगिरी और सार्वजनिक सत्यधर्म, सार्वजनिक सार्वजनिक सत्यधर्म। ज्योतिराव फुले गार्डनर कम्युनिटी यानी माली कम्युनिटी से बिलोंग करते थे, और इन्होंने मोस्टली डिप्रेस क्लास के लिए अपनी जो है लड़ाई लड़ी थी। धर्म धर्म सभा की अगर बात करें तो ये 1830 में बना था। अब हमें पता है कि 1828 में ब्रह्मो समाज बना था। क्यों बना था? रिफॉर्म लाने के लिए। रिफॉर्मिस्ट मूवमेंट था ये, जहाँ पे हमने ये इसका मेन आइडियल्स ये था कि पॉलीथीज्म पर अटैक किया था, यानी मोनोथिज्म का प्रोटेक्ट प्रमोट किया था। मोनोथिज्म का मतलब है एक गॉड की वर्शिप। आइडल वर्शिप को करने से मना किया था कि मूर्ति पूजा नहीं होना चाहिए, ठीक है। पॉलीगैमी नहीं होनी चाहिए, मल्टी मल्टीपल मैरिजेस नहीं होनी चाहिए, सती प्रथा नहीं होनी चाहिए। राजा राम मोहन राय की वजह से सती प्रथा नाइनटीन एटीन ट्वेंटी नाइन में हटी थी। विलियम बेंटिक उस समय गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया था। तो उसका अपोज करने के लिए, क्योंकि ये रिफॉर्म लाना चाहते थे सोसाइटी में ब्रह्मो समाज उसका, और ये भी सेम जो जो आइडियल्स ब्रह्मो समाज के थे, जो गोल इनके थे, वही आपके प्रार्थना समाज के भी थे, वही परमहंस सभा के भी थे। अगर आपसे कभी पूछ ले तो इन्होंने भी पॉली पॉलीथीज्म पे अटैक किया, इन्होंने इन्होंने भी आइडल वर्शिप पे अटैक किया, पॉलीगैमी पे अटैक किया, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना। इन्होंने भी वेमेन की एजुकेशन को प्रमोट किया, विडो मैरिज को इन्होंने प्रमोट किया, तो ये सब इन्होंने किए थे। बट धर्म सभा जो है पुराने चीज़ों को रिवाइव करना चाहते थे, तो इसके अगेंस्ट में, यानी ब्रह्मो समाज या फिर ब्रह्मो सभा जो पहले होता था उसके अगेंस्ट में इसको राधाकांत देव ने स्टार्ट किया था।
राधाकांत देव ने इसको ब्रह्मो समाज के अपोज में एक तरह से स्टार्ट किया था इसको। ऑलराइट, बाकी भी हम पढ़ चुके हैं तो ये आपको याद हो जाने चाहिए अभी, ठीक है। प्रार्थना समाज का बना, सत्यशोधक समाज, धर्म सभा, ब्रह्म मंडली, बाकी भी हमने पढ़ रखे हैं। जैसे आर्य समाज की अगर बात करें तो 1875 में स्वामी दयानंद सरस्वती, जिन्होंने गो बैक टू वेदास और इंडिया फॉर इंडियंस बोला था, और इन्होंने जो हमारे स्वामी दयानंद सरस्वती थे उन्होंने ट्रांसलेट किया था यजुर्वेदा को और कुछ पार्ट ऑफ सामवेद को। सामवेद जो कि म्यूजिक में सबसे ओल्डेस्ट बुक है, कल हम लोगों ने वेदों के बारे में पढ़ा था। एंड आर्य समाज ने ही शुद्धि मूवमेंट या फिर जो प्योरीफिकेशन मूवमेंट है उसको स्टार्ट किया था। जो लोग हिंदुइज्म से किसी और धर्म में चले गए हैं तो उनको वापस लाने के लिए आर्य समाज ने ये जो है स्टार्ट किया था शुद्धि मूवमेंट, ठीक है। और ये चतुर्वर्ण सिस्टम पे बिलीव करते थे। चतुर्वर्ण सिस्टम का मतलब ये होता है जहाँ पे लोगों का वर्ण डिसाइड होता है उनके बर्थ के नहीं, उनके काम के बेसिस पे, ठीक। आगे बढ़ते हैं। Which of the following communities primarily observes the festival of Cheti Chand? निम्नलिखित में से कौन सा समुदाय मुख्य रूप से चेटी चंद या फिर चेती चांद का त्यौहार मनाता है? तो चेती चैत्र के महीने में इसको मनाया जाता है। चैत्र का महीना कौन सा होता है? मार्च का टाइम रफली जो होता है आपका, तो उसको हम चैत्र का महीना बोलते हैं, जिस टाइम पे हमारे अक्रॉस इंडिया नए न्यू ईयर को सेलिब्रेट किया जाता है। जैसे कि उगाड़ी आंध्र प्रदेश में, पुथांडू तमिलनाडु में, विशु केरल में, गुड़ी पड़वा महाराष्ट्र महाराष्ट्र में, पहला वैशाख वेस्ट बंगाल में, ठीक है। नवरोज़ पारसी कम्युनिटी नवरोज़ के रूप में सेलिब्रेट करती है, जिसको पटेटी भी बोलते हैं। लोसार लद्दाखी कम्युनिटी सेलिब्रेट करती है। तो उसी तरह से जो सिद्धि जो सॉरी सिंधी जो कम्युनिटी होती है वो चेती चांद के रूप में इसको सेलिब्रेट करती है। ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पे सही आंसर होगा। अब इतनी जल्दी जल्दी मैंने इसलिए बता दिया बिकॉज ये सारी चीज़ें हम पहले ही देख चुके हैं, तो ये अब आपका टाइम कम, अब उतना ही टाइम लग रहा है उस सेम चीज़ को करने में, तो फिर दिक्कत वाली बात है ना। तो अब टाइम कम लगना चाहिए धीरे धीरे हमें। और इसी वजह से मैं करंट अफेयर्स के क्वेश्चन भी ऐड करने का मैं भी सोच रहा था कि उससे उसी टाइम पे हम लोग करंट अफेयर के क्वेश्चन भी ऐड कर लेंगे, सो that क्योंकि हमारी इतनी सारी चीज़ें हो चुकी हैं तो आप इस पोजीशन पे आ चुके हैं कि आप कोई भी आप पेपर उठा के देखिएगा, आप ऐसा नहीं फील करेंगे कि आपको क्वेश्चंस नहीं आ रहे हैं, आप बाकियों से बहुत अच्छा ही परफॉर्म करेंगे, ठीक है। एजावा की अगर बात करें तो इसके रिगार्डिंग भी अगर आपको याद हो हमने कुछ पढ़ा था S N D P movement, पता नहीं मुझे याद नहीं है अच्छे से कि मैंने आपको बताया कि नहीं, तो इसलिए मैं यहाँ पे बता देता हूँ आपको। इसका फुल फॉर्म होता है श्री नारायण धर्म परिपालन योजना, ठीक है, श्री नारायण धर्म परिपालन, ठीक है, परिपालन <laughs> योजना तो मैंने ऐसे बोल दिया, इसका मतलब होता है योगम, ठीक है। तो श्री नारायण धर्म परिपालन योगम इसको स्टार्ट किया था। ये है क्या? तो जिस तरह से अगर आपको याद हो हमारे भीमराव अंबेडकर जी नॉर्थ इंडिया में, जैसे कि इन्होंने महद सत्याग्रह लीड किया था, महद सत्याग्रह भीमराव अंबेडकर ने 1927 में, तो मेनली डिप्रेस क्लासेस के लिए काम किया था। तो उसी तरह से साउथ इंडिया में श्री नारायण गुरु, नाम याद रखिएगा, श्री नारायण गुरु जी ने काम किया था।
यहाँ पे एक ये कम्युनिटी थी एजावा कम्युनिटी, उसके लिए काम किया था, जो कि एक डिप्रेस क्लासेस की जो कम्युनिटी थी। 1903 में ये इन्होंने एक तरह से ये स्टार्ट किया था एसएनडीपी मूवमेंट। श्री नारायण गुरु नाम याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। Which of the following articles provided for some fundamental duties as an exception in the initial constitution of India even before the provisions of fundamental duties were introduced in the constitution of India? तो एक तरह से निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारत के प्रारंभिक संविधान में अपवाद के रूप में कुछ मौलिक कर्तव्यों का प्रावधान करता है? यानी कि हमारी जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ हमें पता है they were not the originally the part of the constitution, इनको जोड़ा गया था ना forty second amendment of constitution से। और जब मैं ओरिजिनली बोलता हूँ इसका मतलब जब हमने अपने अपने कॉन्स्टिट्यूशन को अडॉप्ट किया था, यानी 26 नवंबर 1949, the day on which we celebrate the constitution day. तो जब फंडामेंटल ड्यूटी को फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से ऐड किया गया था, उससे पहले ही कोई एक आर्टिकल था जिसमें कि कुछ प्रोविजन था related to this, related to the fundamental duty. तो आर्टिकल 34 की अगर हम बात करें तो इसमें है क्या, इसमें यह कि अगर मार्शल लॉ लगा होगा, मार्शल लॉ का मतलब होता है आर्मी का रूल किसी पार्ट में, जैसे फॉर एग्जांपल नॉर्थ ईस्ट में आ, लग गया था अभी जब मणिपुर में वो हिंसा हुई थी तो वहाँ पे मार्शल लॉ लग गया, तो उस केस में यह हल्द्वानी में हुआ, ठीक है, जो भी आपने इंसिडेंस देखा होगा, तो मार्शल लॉ लग गया, तो उस केस में आपके फंडामेंटल राइट्स रिस्ट्रिक्ट हो जाते हैं, फिर सूट एंड साइट के ऑर्डर्स होते हैं, तो आप कोर्ट नहीं जा सकते कि हमारा मौलिक अधिकार था या नहीं। नहीं, मार्शल लॉ अगर लगा है किसी प्लेस में तो आपके फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो रिस्ट्रिक्ट हो जाते हैं, फंडामेंटल राइट्स आपके छीन लिए जाते हैं, आप ऐसे समझ सकते हैं। ठीक, 35 क्या बोलता है? 35 ये बोलता है कि मौलिक अधिकारों को लेके जो कोई नियम है, कानून है, कुछ भी, वो पार्लियामेंट बना सकता है, यानी parliament has the power to make, parliament only भी लगा सकते हो, parliament only has the power to make any provision regarding fundamental rights. मौलिक अधिकारों को लेकर कोई भी प्रावधान अगर बनाना है तो देश का संसद ही बना सकता है, नॉट द स्टेट लेजिस्लेचर. राज्य के विधानमंडल मौलिक अधिकारों को लेकर कोई कानून नहीं बना सकते हैं, बिकॉज जब फंडामेंटल राइट बनता है तो उसमें पूरे कंट्री में एक यूनिफॉर्मिटी होनी चाहिए, तो इसलिए पार्लियामेंट को एक काम दिया गया है। 36 क्या बोलता है? 36 स्टेट वर्ड को डिफाइन करता है, कहाँ पे? Part number of 4 of the constitution, जो डीपीएसपी की बात करता है, राज्य की नीति निर्देशक सिद्धांतों की बात करता है। आर्टिकल 36 से लेके जो कि 51 तक जाते तो जो, जो 36 है वो ये बोलता है कि जो डीपीएसपी में जहां जहां पे स्टेट वर्ड यूज हुआ है, बिकॉज डीपीएसपी है क्या? राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, यानी कि directive principle of state policy, नाम में स्टेट है, यानी स्टेट को डायरेक्शंस दिए हुए हैं कि आपको क्या क्या करना है। तो इसमें यह लिखा हुआ है कि जो आर्टिकल नंबर 12 में स्टेट की डेफिनेशन है वही आर्टिकल नंबर 36 में भी है। जैसे पाल, इसमें सब कुछ आता है, मैंने आपको बताया था कभी भी ये क्वेश्चन बन जाए कि बताओ इनमें से कौन कौन सा स्टेट के अंदर आएगा, तो 100% आपको ऑल ऑप्शन नंबर डी मिलेगा, ऑल ऑफ द अबव, वही होगा इसका आंसर।
Parliament, state legislature, central government, state government, L I C, O N G C, जितनी भी संस्थाएं ऑलमोस्ट सब स्टेट के अंडर में आती हैं। जब तक आपको ना लगे कि ये तो बहुत ही एब्सर्ड सा चीज़ है, ये हो ही नहीं सकता स्टेट के अंडर, तभी आपको ऑल ऑफ the above के साथ नहीं जाना, नहीं तो ऑल ऑफ the above तो आपको पक्का मिलेगा ही मिलेगा। आंसर इसका आर्टिकल 33 हो जाएगा। आर्टिकल 33 बोलता है क्या, अनुच्छेद 33। ये पर्टिकुलर आर्टिकल ये बोलता है कि फंडामेंटल राइट्स को रिस्ट्रिक्ट किया जा सकता है कुछ लोगों के लिए। वो कौन लोग हैं? वो लोग जो फोर्सेज में हैं। फोर्सेज वो सी ए पी एफ्स भी हो सकती हैं, सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेज, जैसे कि C I S F, C R P F, B S F, I T B P, S S B, ये सब आती हैं। और हमारी डिफेंस फोर्सेज भी हो सकती हैं, जिसमें कि हमारी तीन फोर्सेज यानी कि नेवी, आर्मी और एयरफोर्स आती हैं। तो इन लोगों के लिए, इनमें जितने भी लोग हैं, चाहे वो कुक से लेके जो एकदम हाई ऑफिशियल्स हैं, सबके लिए इनको रिस्ट्रिक्ट किया जा, किया जा सकता है। बट मेनली वो रिस्ट्रिक्ट होते किसके लिए, वो सबको पता है कि जो आ, इस पूरे हायरार्की में जो नीचे आते हैं ये उन्हीं के लिए रिस्ट्रिक्टेड होते हैं। क्योंकि मैंने देखा है, ठीक है, कि सी ए पी एफ में <laughs> असिस्टेंट कमांडेंट है, ठीक है, यूट्यूब चैनल बनाए हुए हैं, सारी चीज़ें पब्लिश कर रहे हैं, है ना, गाइडेंस प्रोग्राम चल रहे हैं, लेकिन वहीं सी ए पी एफ में अगर कोई कांस्टेबल पोजीशन पे है तो he can not post any D P, मतलब कि वो व्हाट्सएप में वर्दी में डी पी भी नहीं लगा सकते हैं। अब क्योंकि मेरे फादर थे तो इसलिए मुझे वो पता है, ठीक है, तो ये रिस्ट्रिक्टेड थी ये चीज़। हाँ, हो सकता है कुछ लोग करते हों, थोड़ा खेलते हों, जोखिम लेते हों, लेकिन ये ऑर्डर्स रहते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल मीनियल टास्क भी करवाए जाते हैं, जैसे यूनिट है ये, ठीक है, एक यूनिट होती है, तो यूनिट में आपको साफ़ सफाई का काम दे दिया जाएगा, भले वो काम किसी और का है, उसके लिए एक अलग वर्कर्स होते हैं कि भाई उनको साफ़ सफाई करनी है, लेकिन उनको ही बोला जा सकता है, फोर्स के जो कौन लोग हैं आपको पता ही है वो किसको बोला जाएगा, तो उनको साफ़ सफाई वो करनी पड़ेगी। वो ये नहीं बोल सकते हैं कि हमारा काम नहीं है ये करना। तो ये एक तरह से आर्टिकल 33 ये पावर दे देता है फोर्सेस को, एक तरह से हम बोल सकते हैं कि वो <laughs> अब बोलना तो नहीं चाहिए, लेकिन अभी भी कई हद तक जो एक ब्रिटिशर्स मेंटालिटी, जो ब्रिटिशर्स जो ट्रीट करते थे वो कहीं ना कहीं अभी हद तक कंटिन्यू है। ये वही लोग समझ सकते हैं जिनके घर में कोई होगा फोर्सेस में। खैर आगे बढ़ते हैं। Fisher's quantity theory is explained by his famous equation given as. Fisher के मात्रा सिद्धांत को उनके प्रसिद्ध समीकरण डैश द्वारा समझाया गया है। M P equals to V T, M T equals to P V, M V equals to P T, या फिर P V is equal to M V. Fisher अगर बात करें, इरविंग फिशर एक यूएसए के बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट रहे। इन्होंने एक मनी सप्लाई की क्वांटिटी थ्योरी दी थी। तो इस तरह से पूछ सकता है कि किसने मनी सप्लाई की क्वांटिटी थ्योरी दी थी, तो फिशर ने दी थी। इनका ये M V is equal to P T. इनका ये कहना था कि अगर आप मार्केट में पैसा डाल दोगे ना तो दाम अपने आप बढ़ जाएंगे। मार्केट में आप पैसा डाल दोगे दाम बढ़ जाएंगे। एम यहाँ पे टोटल अमाउंट ऑफ मनी। अभी मान लो कि <clears throat> एक कानपुर है मान लेते हैं, ठीक है, कानपुर में अभी हज़ार करोड़ रुपए घूम रहा है, ठीक है, यहाँ पे हमने पचास करोड़ और डाल दिया, तो ऑब्वियस सी बात है चीज़ों के दाम बढ़ जाएंगे, सिंपल, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए। अभी आपके पास सौ रुपये हैं, आपको एकदम से हज़ार रुपये आपके पास हो जाए, तो अब आपकी परचेजिंग पावर बढ़ गई ना, पैसा ज़्यादा आ गया, माल का उत्पादन उतना ही हो रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है इसका प्राइस बढ़ाना पड़ेगा।
वी क्या है? Velocity of circulation of money. इसका मतलब ये होता है कि मनी कितने हैंड्स एक्सचेंज कर रही है। जैसे फॉर एग्जांपल कोई मनी यहाँ से मान लो कि मैंने एटीएम से निकाला, मेरे पास आया, ठीक है, उसके बाद मैंने कुछ परचून की दुकान पे गया और मैंने कुछ मान लेते हैं कि कोई बिस्किट का पैकेट लिया, फिर कुछ भी लिया, ठीक है, तो वो उसने, मैंने उसको दिया, फिर उसने वो मान लेता हूँ अपनी सब्जी खरीदने गया वो तो सब्जी वाले के पास गया, फिर सब्जी वाला ने हो सकता है कि कुछ उसने कपड़े खरीदने गया हो, तो इस तरह से वो कितने हैंड्स एक्सचेंज कर रही है उसको बोलते हैं velocity of circulation of money. ये है जनरल प्राइस लेवल और ये है टोटल इंडेक्स। तो इसका मतलब सिंपल इतना है कि अगर आप अमाउंट ऑफ मनी और टोटल सर्कुलेशन उसका बढ़ाओगे तो प्राइस लेवल बढ़ जाएगा, ठीक है। तो M V is equals to P T, ये ध्यान रखना है। Which of the following spheres और activities is most suited for privatisation. ये सिमिलर क्वेश्चन है जो अभी हमने पीछे किया था कि किसी अर्थव्यवस्था के लिए निजीकरण के लिए निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र गतिविधियां सबसे उपयुक्त हैं प्राइवेटाइजेशन के लिए। और जब भी प्राइवेटाइजेशन जैसे शब्द आते हैं तो तुरंत तुम्हें एलपीजी रिफॉर्म्स को याद करना है कि लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन कब इंट्रोड्यूस हुआ था 1991, जिसको हम ईयर ऑफ इकोनॉमिक डिवाइड के नाम से भी जानते हैं। PV Narasimha Rao prime minister थे, जिनको भी भारत रत्न मिलने जा रहा था, पक्का पूछ सकता है। मनमोहन सिंह फाइनेंस मिनिस्टर थे, हम आईएमएफ के पास लोन लेने गए थे, ठीक है। बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस हमें फेस करना पड़ा था। इसके बाद स्टार्ट हुआ था eighth five year plan. Eighth five year plan में इंडिकेटिव प्लानिंग यहाँ पे गोल रखा गया था। और प्राइवेटाइजेशन से फिर आपको याद आना चाहिए नाइनटीन, नाइनटीन फिफ्टी सिक्स की सेकेंड इंडस्ट्रियल पॉलिसी, जहाँ पे इंडस्ट्रीज़ को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया था। शेड्यूल ए सत्रह इंडस्ट्री, शेड्यूल बी बारह industry, schedule three, schedule C remaining industry. Schedule A में पूरा state, schedule B state plus private, schedule C पूरा प्राइवेट, ठीक है। सारी चीज़ें याद आनी चाहिए आपको। और जो इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशन था आईपीआर ऑफ 1956, जो कि हमारा दूसरा इंडस्ट्रियल पॉलिसी था, इसको हम इकोनॉमिक कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया भी बोलते हैं, जो कि सेकंड फाइव ईयर प्लान के साथ कोइंसाइड करती है, जो कि रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन इसका मेन टारगेट था सेकंड वाले का। तो खुद ही बताइए मोस्ट सूटेड कौन सा है, मतलब मोस्ट सूटेड है। वहाँ पे क्या था, which is not suited for privatisation. तो legal system not suited for privatisation, defence not suited for privatisation, क्योंकि डिफेंस है कंट्री का, ये अगर आप प्राइवेट प्लेयर्स के हाथ में दे देंगे तो इनमें उतनी अथॉरिटी या फिर ट्रांसपेरेंसी नहीं रहती है। अगर इन्होंने कुछ इन्फॉर्मेशन लीक कर दी तो दिक्कत हो जाएगी देश के लिए, क्योंकि देश का जो कोर होता है वो होता है डिफेंस, तभी वो ये यूनियन लिस्ट में आता है डिफेंस सिस्टम, ठीक है। तो कम्युनिकेशन पता चला कोई प्राइवेट है, प्राइवेट, प्राइवेट प्लेयर्स को दे दिया, ठीक है, किसी दूसरी कंट्री ने उनको भर के पैसा दे दिया, तुरंत वो मतलब जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो लीक कर सकते हैं, ठीक है। लॉ एंड ऑर्डर भी नहीं दे सकते हैं किसी देश का, कम्युनिकेशन सिस्टम दे सकते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पे सही आंसर होगा। Eighteenth, the vision of faster, sustainable and more inclusive growth was emphasised in which of the following five year plan. तो किस पंचवर्षीय योजना का ये गोल था। थर्ड की अगर बात करें, जो तीसरा पंचवर्षीय योजना था, इसका मेन टारगेट क्या था? इसका मेन टारगेट था कि self reliant and self generating economy, ठीक है, सेल्फ Reliant and self generating economy इसका मेन टारगेट था। ये हुआ मतलब कब टाइम पीरियड क्या था इसका? पहला इक्यावन से छप्पन, दूसरा छप्पन से इकसठ, तीसरा इकसठ से छाछठ, दैट इज 1961 से लेके 1966 तक। टारगेट तो 5.6% का रखे थे, अचीव मात्र 2.8% या फिर 2.4% ही कर पाए थे, ठीक है, 2.8 या फिर कहीं पे 2.4% भी मेंशन रहता, तो इतना हम अचीव कर पाए थे क्योंकि चाइना के साथ मैंने वॉर लड़ा था 1962 में और फेमाइन भी आ गया था। इसी वजह से इसके तीन साल लगातार, इसके तीन साल बाद हमने कोई फाइव ईयर प्लान नहीं लाया। उस पर्टिकुलर पीरियड को बोलते हैं प्लान हॉलीडेज, 1966 से लेकर 69, वो सब देख चुके हैं इसलिए लिख नहीं रहा हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है। टेंथ की अगर बात करें, जो टेंथ फाइव ईयर प्लान था ये था आपका 2002 से लेकर 2007 तक। अटल बिहारी वाजपेयी और मनमोहन सिंह जी के टाइम पे था, दोनों लोग इस टाइम पे प्राइम मिनिस्टर थे, पहले अटल बिहारी वाजपेयी और उसके बाद मनमोहन सिंह, ठीक है। और इसमें जो टारगेट था that was to raise the per capita income, लोगों की इनकम बढ़ानी है, to raise the per capita income. Twelfth ये सही आंसर होगा। इलेवेंथ जो फाइव ईयर प्लान था उसका टारगेट था faster and more inclusive growth, faster fast growth करनी और इंक्लूसिव यानी कि समावेशी विकास करना है, फास्टर एंड इंक्लूसिव ग्रोथ, ये टारगेट था इलेवेंथ वाले का। अब इसमें सस्टेनेबल भी जोड़ दो तो ट्वेल्थ वाले का हो जाएगा, फास्टर इंक्लूसिव एंड सस्टेनेबल वो ट्वेल्थ वाले का हो जाएगा, बस सस्टेनेबल अपने एक्स्ट्रा ऐड कर दिया इसमें, ठीक। फर्स्ट तो आप जानते ही हैरोड डोमर मॉडल 1951 से 56, और इसमें मेन टारगेट था कि भाई एग्रीकल्चर को प्रमोट करना, ये हम पहले ही इसको देख चुके हैं अच्छे से, ठीक है। और हमें पता है कि 2000 जो ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान था, ट्वेल्थ वाला जो हमने अभी देखा, ये लास्ट फाइव ईयर प्लान था, ये 2012 से लेके 2017 तक चलना था। बट हमें पता है कि बीच में गवर्नमेंट हुई चेंज, 2014 में इंडिया गवर्नमेंट आ गई जिसने कि फाइव ईयर प्लान्स को ख़त्म कर दिया, प्लानिंग कमीशन को एबॉलिश कर दिया, योजना आयोग को, और उसकी जगह पे क्या लाया, नीति आयोग ले आया, ठीक है, national institute for transforming India, जो कि फर्स्ट जनवरी 2015 को सेटअप हुआ था। कमेंट में आपको बताना है प्लानिंग कमीशन कब सेटअप हुआ था। आगे बढ़ते हैं, और हमने ये भी देखा कि जो नीति आयोग के पूर्व वाइस चेयरमैन हैं, पहले वाइस चेयरमैन थे अरविंद पनगड़िया, वो सिक्सटीन्थ फाइनेंस कमीशन के नए चेयरमैन बने हैं। वही फाइनेंस कमीशन जो आर्टिकल 280 में आता है, जिसमें कि वन प्लस फोर का कॉम्पोजिशन होता है, chairman plus four other members, chairman should be a person having knowledge in the public affairs. ये रीअपॉइंटमेंट के लिए एलिजिबल हैं फाइनेंस कमीशन के जो मेंबर्स हैं फिर चेयरमैन हैं, एंड फाइनेंस कमीशन की जो रिकमेंडेशंस होती हैं to the president are not binding on the president. पहले फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन कौन थे, के सी नियोगी थे, और पिछले वाले फाइनल फिफ्टीन के थे एन के सिंह, फोर्टीन के थे Y V Reddy. Narasimha the military commander founded the dash of the Vijayanagar empire. तो वो विजयनगर एम्पायर जो थर्टीन थर्टी सिक्स एटी में हरिहर और बुक्का ने फाउंड किया था, इसमें चार डायनेस्टीज थी, पीछे भी देखा था संगम, सुलभ, तुलुव, अराईवीडु। तो संगम के तो हरिहर और बुक्का हो जाएंगे। अराईवीडु की अगर बात करें तो इसके तिरुमला, तिरुमली, तिरुमला देवराय। राया का मतलब होता है एक तरह से प्राइम मिनिस्टर, ठीक है, विजयनगर एम्पायर में। नायक कौन होते थे या फिर अमर नायक कौन होते थे? ये होते थे मिलिट्री कमांडर्स, ये हम देख चुके हैं। अमर नायक होते थे मिलिट्री कमांडर्स। क्लियर हो गया, तिरुमला देवराय थे। और संगम डायनेस्टी के तो देख चुके हैं हरिहर बुक का, ये भी नहीं होंगे नरसिंह। आंसर होगा सुलभ, ठीक है। तो सुलभ नरसिंह इसके फाउंडर थे। तुलुव की अगर बात करेंगे, तुलुव के वीर नरसिंह, वीर नरसिंह ये इसके फाउंडर थे। या फिर कहीं कहीं आपको देखने को मिलेगा तुलुव नर्स, तुलुव नर्स, नरसक राय, ठीक है, नरसक नायक या फिर राया, ठीक है। तो ये कहीं कहीं पे तुलुवा नरसक राया है, कहीं कहीं पे तुलुवा नरसक नायक। तो ये इसके फाउंडर थे सुलभ डायनेस्टी के। सुलभ डायनेस्टी की अगर बात करें तो इसने रूल किया था 1486, 1486 से लेके 1491 तक, ठीक है। तो ये टाइम पीरियड आप सुलभ को याद कर लो, बाकियों को याद करना कितना आसान है, आपको पता है ना। 1336 एडी में विजयनगर एम्पायर की स्थापना हुई थी, तो ऑब्वियस ही बात है संगम पहली डायनेस्टी थी, तो संगम डायनेस्टी ने कब से कब रूल किया होगा? 1336 से 1486 तक। संगम के बाद सुलुव आई ना, तो 1486 से 1491 तक। तुलुव हमें पता है कि 1565 में खत्म हो गई थी बैटल ऑफ तालीकोटा से, जिसको बैटल ऑफ राक्षसी तांगड़ी बोलते हैं, जहाँ पे डेक्कन के सुल्तान ने हरा दिया था अली रामा राय को। तो उनको हम लास्ट रूलर कंसिडर करते हैं विजयनगर एम्पायर का। बट क्योंकि इसके बाद तुलुव डायनेस्टी भी आ गई, सॉरी अराईवीडु डायनेस्टी भी आ गई थी, तो इसीलिए अराईवीडु जो डायनेस्टी के लास्ट रूलर थे श्री रंगराजा थर्ड, उनको भी हम बोल देते हैं कि वो लास्ट रूलर थे विजयनगर एम्पायर के। दोनों नाम याद रखने हैं, अली रामा राय भी और श्रीरंग थर्ड, जो भी ऑप्शन में होगा उसके हिसाब से दोनों होंगे तो then Shrirang third होगा आपका आंसर, ठीक है। बाकी विजयनगर एम्पायर में हमें पता है तुलु डायनेस्टी के सबसे फेम, सबसे पावरफुल और पूरे विजयनगर एम्पायर के सबसे पावरफुल रूलर थे के डी आर कृष्णदेव राय, जिनके टाइटल थे आंध्र भोज और यवनराज प्रिया, यानी कि लवर ऑफ ग्रीक्स, ग्रीक्स जिनसे प्यार करते थे। एंड इन्होंने किताब लिखी थी स्टेट क्राफ्ट, अमुक्त माल्यदा तेलुगु में, एंड जाम्बवती कल्याणम संस्कृत ने। मदर के नाम पे इन्होंने एक टैंक बनवाया था, उसका नाम क्या था? उसका नाम था नगालपुरम टैंक। और, और ये एक सिटी भी इन्होंने स्टैब्लिश करी थी नगालपुरम नाम से, ठीक है, अपनी मदर के नाम पे। And the last question of the day is what is the size of the image in a convex mirror if it is placed at infinity? यदि उत्तल दर्पण को अनंत पर रखा जाए तो उसमें प्रतिबिंब का आकार क्या होगा? मिरर अभी पीछे पड़े हैं, अब इनका इमेज फॉर्मेशन पढ़ लेते हैं, ठीक। पहले एक कॉन्केव मिरर का हम पहले इमेज फॉर्मेशन पढ़ेंगे, देन कॉन्वेक्स पे आएंगे। देखिए ये सारे केसेस लिखे हुए हैं, अगर आपको समझ में आता है तो ठीक है, अब आपके सामने ही है ये क्वेश्चन है ना, अभी पूछा गया, ये भी एसएससी में पूछा गया है, तो यानी पूछा जाता है क्वेश्चन। अब थोड़ा सा आपको हो सकता लगे, क्योंकि जब मैं पढ़ाता हूँ तो मुझे पता चल जाता है ना कि वो जब मैंने फिजिक्स में पढ़ाया था इस चीज़ को तो मैंने क्लियरली इसको बताया था, बट फिर भी कि सर ये समझ नहीं है वो समझ नहीं है, तो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप लोड लेना चाहते हैं इतना कि नहीं। आप स्किप भी कर सकते हैं, आपके पास ऑप्शन है, बट मैं तो कंसिडर करूँगा कि मैं आपको आसानी से यहाँ पे समझाने का प्रयास करूँ। थोड़ा सा एफर्ट डालिए और इसको एकदम समझ लीजिए।
इन्फिनिटी है, ठीक है। यहाँ पे कुछ चीज़ें मैं आपको पहले पोजीशंस बता देता हूँ, जैसे कि ये अगर हमारा मिरर है, ठीक है, कॉन्केव मिरर है ये, तो ये क्योंकि एक स्फीयर से माना जाता है कि स्फीयर से निकाला गया है, तो स्फीयर का जो सेंटर होगा वो इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर, इसकी आधी डिस्टेंस पे फोकस होता है या फिर फोकल लेंथ उसको बोलते हैं, ठीक, सेंटर उसकी आधी डिस्टेंस पे फोकस, क्लियर है। ये दो पॉइंट आपको बस याद रखने हैं। इन्फिनिटी पे अगर ऑब्जेक्ट रखा है, दूसरा है कि अगर beyond the centre of curvature, C को सेंटर ऑफ कर्वेचर बोलते हैं, ठीक है, यानी कि वक्रता का केंद्र बोलते हैं। At the centre of curvature पे अगर हमने ऑब्जेक्ट रख दिया। चौथा है फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में ऑब्जेक्ट रखा हुआ है। पांचवा है प्रिंसिपल फोकस पे लाके खड़ा कर दिया है। और पांच लास्ट केस है जो जब हमने फोकस और पोल, पोल क्या है, ये होता है पोल, ये जो लाइन खींची इसको बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस, ये है पोल, ठीक। तो अब अगर इन्फिनिटी पे है तो प्रिंसिपल फोकस पे इमेज बनेगी, और जब ऑब्जेक्ट फोकस पे है तो इमेज इन्फिनिटी पे बनेगी। जब object beyond centre of curvature है तो इमेज जो है वो फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच बन रही है, और जब ऑब्जेक्ट फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में है तो image beyond centre of curvature बन रही है, और जब ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही है तो इमेज भी सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही बनेगी। मैं फिर से रिपीट करता हूँ, जब हमारा ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है तो प्रिंसिपल फोकस पे इमेज बन रही है, ठीक है। आप ऐसे ये तो इसको ऐसे याद कर लो कि इन्फिनिटी पे तो प्रिंसिपल फोकस पे, और जब फोकस पे ऑब्जेक्ट तो इमेज इन्फिनिटी पे, जब ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर के बियॉन्ड है तो इमेज बन रही है सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में, और जब ऑब्जेक्ट खुद फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में है तो image beyond centre of curvature बन रही है, और जब सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही है तो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे इमेज भी बन रही है। या फिर इसको ऐसे याद कर लो कि जब इन्फिनिटी पे है तो फोकस पे बन रही है इमेज, जब ऑब्जेक्ट को हम यहाँ पे उतार के लाए बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर तो इमेज थोड़ी और दूर भाग गई, देखो फोकस से फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में आ गई। हम ऑब्जेक्ट को और पास लेके आए, सेंटर ऑफ कर्वेचर पे लाके खड़ा कर दिया तो इमेज और थोड़ा सा लेफ्ट साइड, यानी कि जब ऑब्जेक्ट को राइट साइड कर रहे हैं तो इमेज लेफ्ट साइड हो रही है। सेंटर ऑफ कर्वेचर पे जब लाके खड़ा किया तो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही इमेज बन गई। ऑब्जेक्ट को और अंदर किए हम, सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में कर दी, इमेज और दूर चली गई, लेफ्ट हैंड साइड में चली गई, बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर। हम उसको फोकस पे किए और पास लाए तो वो और दूर चली गई, इन्फिनिटी पे चली गई। तो ये पांच केसेस आपको याद रखने हैं, और इन सब केसेस में रियल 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 रियल, और हमेशा ध्यान रखना कि जो इमेज रियल होती है वो इन्वर्टेड होती है, यानी उल्टी होती है। देखिए उल्टी बन रही है ना सब में, सब में उल्टी बन रही है। तो रियल इमेज जो वास्तविक प्रतिबिंब होता है वो हमेशा उल्टा होता है, उल्टा होता है, इन्वर्टेड इमेज होती है, ठीक है। और अगर हम साइज़ की बात करें तो एक्सट्रीमली डिमिनिश्ड, बहुत छोटा, छोटा, बराबर, बड़ा, बहुत बड़ा, तो मतलब साइज़ बढ़ रहा है धीरे धीरे, बहुत छोटा, एक्सट्रीमली डिमिनिश्ड, डिमिनिश्ड का मतलब छोटा, इक्वल मतलब बराबर, बिगर मतलब बड़ा, एक्सट्रीमली मैग्नीफाइड मतलब बहुत बड़ी इमेज बनेगी, ठीक है। और ये छठा केस एक्सेप्शन केस है जहाँ पे रियल इमेज नहीं वर्चुअल और इरेक्ट इमेज बनती है। जो इमेज वर्चुअल होगी वो हमेशा इरेक्ट होगी। ये इमेज, ये वाला केस है जहाँ पे ऑब्जेक्ट को पोल और फोकस के बीच में रखा जाता है और जो इमेज है वो बिहाइंड द मिरर यानी मिरर के पीछे बनती है। अब बात अगर करें कॉन्वेक्स मिरर की, इसमें सिर्फ दो ही केसेस पढ़ने होते हैं और इसमें हमेशा इमेज वर्चुअल और इरेक्ट ही बनती है, यानी कि ये वाला जो केस है हट जाएगा। क्यों? क्योंकि इसमें इमेज हमेशा वर्चुअली बनती है कॉन्वेक्स मिरर में, तो रियल इमेज इन्वर्टेड होती है, तो ये तो हट जाएगा ना, सिंपल, क्लियर। और यहाँ पे साइज़ की अगर बात करें तो हाईली डिमिनिश्ड यानी पॉइंट साइज बनेगा जब इन्फिनिटी पर ऑब्जेक्ट होगा, यानी इसमें बड़ी इमेज या फिर सेम साइज़ की इमेज बनती ही नहीं है। बिटवीन इन्फिनिटी और पोल होगा तो डिमिनिश्ड बनेगी। यहाँ पे किसकी बात हो रही है? यहाँ पे बात हो रही है अगर इन्फिनिटी पे रखा हुआ है तो यहाँ पे पॉइंट साइज हाईली डिमिनिश्ड बनेगा, तो ऑप्शन नंबर थर्ड। डिमिनिश्ड कब बनता है? जब पोल और फोकस के बीच में होता है, क्लियर, ठीक। तो यहाँ पे ये है हमारा इमेज का फॉर्मेशन, और इसके यूजेस तो हम पढ़ ही चुके हैं अभी, बाकी लेंस के बारे में भी आपको नहीं बता रहा हूँ। तो कॉन्वेक्स मिरर और इसको अभी अच्छे से इसका जो इतना भी मैंने चीज़ें बताई उसको अच्छे से कंज्यूम करिए। और एक चीज़ ध्यान रखना, कॉन्वेक्स चाहे मिरर हो चाहे लेंस हो, उसका जो फोकल लेंस हो, फोकल लेंथ होता है वो पॉजिटिव होता है, और जो कॉन्केव होता है उसका नेगेटिव होता है, ठीक है। और इसका मिरर फार्मूला एक ध्यान रख लो, ठीक है, जिसके न्यूमेरिकल सॉल्व होते हैं। मिरर फार्मूला होता है आपका इसमें one upon V minus one upon U is equals to one upon F, ये होता है आपका मिरर फार्मूला ना, ये होता है लेंस फार्मूला। मिरर फार्मूला होता है ये one upon V plus one upon U is equal to one upon F. जो लेंस फार्मूला होता है, जो अभी मैं नहीं लिख रहा हूँ, वो होता है one upon V minus one upon U is equal to one upon F. अभी मैं आपको मैग्निफिकेशन के बारे में नहीं बता रहा हूँ, वैसे तो मैग्निफिकेशन के बारे में चलो मिरर के केस में बता देता हूँ, वो होता है height of image upon height of object की इमेज कितनी बड़ी है कितनी छोटी बनी, यही होता है माइनस वी अपॉन यू, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना, ये फॉर्मूले भी कुछ इंपॉर्टेंट हैं। ऑलराइट, फोकल लेंथ और ये लेंस के बारे में हम लोग अगले जब कोई क्वेश्चन आएगा तो उसमें देखेंगे। बस ये ध्यान रखना कि जो कॉन्वेक्स मिरर होता है वो कॉन्केव लेंस की तरह बिहेव करता है, और वाइसे वर्सा यानी कि जो कॉन्केव मिरर होता है वो कॉन्वेक्स लेंस की तरह बिहेव करता है, ठीक। थैंक यू एंड मिलते हैं अगले लेक्चर में। इसका पीडीएफ आपको PARMAR SSC टेलीग्राम पे मिल जाएगा, एंड जो इसके नोट्स आपको डाउनलोड करने हैं तो आप पीडीएफ कोर्स से इसको नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि परमार अकेडमी एप्लीकेशन पे आपको मिल जाएगा पीडीएफ कोर्स। अगर आप बैच में एनरोल्ड हैं SSC GK 2.0 में या फिर रिकॉर्डेड बैच में, तो आपको अलग से नोट्स बैच में एनरोल करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। Thank you.